फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो क्या लेके आई हूँ आज आप लोगों के लिए इस वीडियो में। देखिए, बच्चों की बहुत ही डिमांड थी कि मैम जो क्लासिफिकेशन है हमारा, है ना, pharmacology का, जो हमारा pharmacology का क्लासिफिकेशन है उसको एक ही वीडियो में इंक्लूड करिए। देखिए, मैंने पहले वीडियो बनाया हुआ है इसका, उसमें हैंड रिटर्न जो क्लासिफिकेशन को लिख के फिर मैंने वो वीडियो बनाया था पहले, है ना। तो उसमें भी ऐसे ही सारा क्लासिफिकेशन आपको प्रोवाइड कराया हुआ है। बट बच्चों के बहुत से मैसेज थे, मैम क्लासिफिकेशन कराइए, फिर से क्लासिफिकेशन को आप आ, कराइए एक ही वीडियो में, है ना। तो इसमें देखिए मैंने आ, कोशिश करी है कंप्लीट, देखिए क्लासिफिकेशन को आपको एक ही वीडियो में कंप्लीट कराने की इसमें कोशिश करते हैं हम लोग, है ना। तो देखिए सारा क्लासिफिकेशन मैं इसमें इंक्लूड करूंगी। और देखिए बहुत मतलब कि इंपॉर्टेंट तो क्या ही कहें अब इस वीडियो को, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वीडियो हमारे लिए, क्योंकि pharmacology में अगर हमें हमने क्लासिफिकेशन कर लिया ना तो हमारा क्लासिफि pharmacology का बहुत सारा पोर्शन कवर हो जाता है। क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन तो क्लासिफिकेशन से ही बन जाते हैं, क्योंकि क्लासिफिकेशन में बहुत सारी ड्रग के क्लासिफिकेशन ऐसे हैं जिसमें हमारे मैकेनिज्म कवर हो जाएंगे, ड्रग के यूज़ कवर हो जाएंगे आपके, है ना। तो बहुत भाई इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है कि भाई कौन सा ड्रग में कौन सा रिंग है, ये भी आपको क्लासिफिकेशन से बहुत सारे ड्रग के क्लासिफिकेशन के से ही क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके जितने भी स्टेट के, जैसे उड़ीसा है, महाराष्ट्र है, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, है ना, जो स्टेट के आपके फार्मासिस्ट के एग्जाम्स होते हैं, और हमारे जो आ, सेंटर के जो जैसे आरआरबी हैं और dsssb है, है ना, इनके जो हैं I T B B, S S B, different different जितने भी हमारे government pharmacist के एग्जाम्स होते हैं। और क्लासिफिकेशन तो आपका देखिए pharmacology जिसमें भी आपका सब्जेक्ट में रहता है तो उसमें क्लासिफिकेशन तो आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। और बाकी डिप्लोमा का अभी आपका एग्जिट एग्जामिनेशन भी देना होगा, ठीक है। तो सभी के लिए हमारा जो ये वीडियो है आज का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ओके। और देखिए इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आ, मेरी वेबसाइट PHARMA MCQ dot in पर मैंने दो क्रैश कोर्स चला के रखे हैं अभी, है ना, तो उनमें इनके सारे पीडीएफ अवेलेबल हैं। और ज़्यादा क्वेरी के लिए आप आ, मैंने आपको व्हाट्सअप नंबर प्रोवाइड करा हुआ है nine six four nine three zero double nine six zero पे आप यहाँ से भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, ओके। तो वहाँ पर ये सारा आपको पीडीएफ में भी मिल जाएगा, ठीक है। चलो तो ठीक है, फिर स्टार्ट करें। और देखिए स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो वाले वीडियोस होते हैं नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। चलो भाई स्टार्ट कर। देखिए सबसे पहले तो इसमें आपका है, देखिए जो हमारा जनरल pharmacology होता है, है ना, एक तो आपका pharmacology में वो कर लो आप, है ना, जनरल pharmacology तो देखिए सारा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। एक आपका क्लासिफिकेशन कर लो और बाकी ड्रग्स का, है ना। तो क्लासिफिकेशन जो हमारा pharmacology 80% pharmacology आपका कवर हो जाएगा। ओके, तो देखिए सबसे पहले आपका आता है drug acting on autonomic nervous system, है ना। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम वाले जो ड्रग्स पढ़ते हो, जिसमें आप कोलिनर्जिक पढ़ते हो, एंटी कोलिनर्जिक पढ़ते हो, एड्रीनर्जिक और एंटी एड्रीनर्जिक पढ़ते हो, पढ़ते हो ना, बिल्कुल पढ़ते हो। ओके, तो आपका ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम वाली ड्रग का पहले क्लासिफिकेशन देखो, है ना। तो इसमें आपकी जो कोलिनर्जिक ड्रग होती है ना, ये हमारी कोलिनर्जिक ड्रग क्या है, कोलिनर्जिक ड्रग है। कोलिनर्जिक ड्रग में हमारे क्या आते हैं, डायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग जो होते हैं कोलिनर्जिक एगोनिस्ट होते हैं, है ना, जिसमें आपके एस्टर्स और अल्कलॉइड्स आते हैं। एस्टर्स में आपका एस्टाइलकोलिन, मिथाकोलिन, बिथेनिकोल, कार्बाकोल आता है। एल्कलॉइड्स में निकोटिन, पिलोकार्पिन और एरिकोलिन आता है। और इनडायरेक्टली एक्टिंग ड्रग्स जो होती है उसमें एंटीकोलिनेस्ट्रेजेस आते हैं। इनडायरेक्टली एक्टिंग ड्रग्स में क्या आते हैं, जो इनडायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग है ना, उसमें हमारे क्या आते हैं, एंटीकोलिनेस्ट्रेजेस आते हैं। एंटीकोलिनेस्ट्रेजेस को आप इनडायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग भी बोलते हो, है ना। तो ये एंटीकोलिनेस्ट्रेजेस क्या होते हैं, कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम जो होता है एसिटाइलकोलिन की हाइड्रोलिसिस करा देता है ना, उसको इनिबिट करा देता है, जिससे क्या एसिटाइलकोलिन की हाइड्रोलिसिस नहीं होगी, एसिटाइलकोलिन का लेवल ज़्यादा हो जाएगा। तो इसलिए इनको इनडायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग कहा गया, है ना। तो cholinesterase inhibitors in also known as anticholinesterase chemicals that prevent breakdown of neurotransmitter acetylcholine. Okay, तो इसमें आपके जो एंटीकोलिनेस्ट्रेजेस होते हैं ना, वो एक तो रिवर्सिबल होते हैं और एक इरिवर्सिबल होते हैं। रिवर्सिबल होते हैं और इरिवर्सिबल होते हैं। तो रिवर्सिबल में हमारे कार्बामेट्स और एक्रिडिन आता है। एक्रिडिन में एक ही ड्रग याद करो, टैक्रिन, काम बन जाएगा। कार्बामेट्स में physostigmine, neostigmine, pyridostigmine, edrophonium, donepezil, rivastigmine, galantamine, है ना। Physostigmine, neostigmine, pyridostigmine, edrophonium, donepezil, rivastigmine, galantamine, ये सारे रिवर्सिबल एंटीकोलिनेस्ट्रेज। अब इरिवर्सिबल में आपके ऑर्गेनोफॉस्फेट्स और कार्बामेट्स आते हैं। तो इरिवर्सिबल में आपका डिफ्लोज, इकोथायोफेट, पराथियोन, मलाथियोन, डायजिनोन, टेबुन, सेरिन, सोमन, ये ऑर्गेनोफॉस्फेट्स हैं। कार्बामेट्स में कार्बराइल प्रोपोक्सर आ गया। तो ये सारे आपके क्या हो गए, कोलिनर्जिक ड्रग का क्लासिफिकेशन हो गया। किसका, कोलिनर्जिक ड्रग का। अब एंटीकोलिनर्जिक ड्रग का देखो, एंटीकोलिनर्जिक ड्रग है, इनको मस्करेनिक रिसेप्टर एंटागनिस्ट बोलते हो। क्या बोलते हो, एंटीकोलिनर्जिक को मस्करेनिक रिसेप्टर एंटागनिस्ट बोलते हो, पैरासिम्पैथोलिटिक भी कहा जाता है। तो इसका क्लासिफिकेशन देखो, क्लासिफिकेशन ऑफ एंटीकोलिनर्जिक ड्रग। तो इसमें नेचुरल अल्कलॉइड्स आते हैं, जिसमें आपका एट्रोपिन, हायोसिन, जिसको स्कोपोलामिन भी कहते हो, है ना। फिर आपके सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव्स में होमाट्रोपिन आता है, एट्रोपिन मिथोनाइट्रेट आता है, हायोसिन ब्यूटाइल ब्रोमाइड आता है, ipratropium bromide and tiotropium bromide आता है। ये सारे हमारे सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव होते हैं। सिंथेटिक कंपाउंड्स जो होते हैं उसमें मिड्रियाटिक्स होते हैं, एंटी सिक्रेटरी, एंटी स्पास्मोडिक होते हैं, है ना। तो मिड्रियाटिक में दो ड्रग है, साइक्लोपेंटोलेट, ट्रोपिकामाइड है। एंटी सिक्रेटरी, एंटी स्पास्मोडिक में हमारे क्वार्टनरी कंपाउंड्स आते हैं, टर्शरी अमीन्स आती है। क्वार्टनरी कंपाउंड्स में propantheline, oxyphenonium, clidinium, pipenzolate, methyl bromide, isopropamide and glycopyrrolate आता है। टर्शरी अमीन्स में तीन है, डाइसाइक्लोमिन, वैलिथमेट, पायरांजिपिन। ओके, फिर हमारे वेसिको सेलेक्टिव ड्रग्स में ऑक्सीब्यूटाइनिन, फ्लेवोक्सेट, टोल्टेरोडिन आता है। ओके, एंटी पार्किंसंस ड्रग ऐसे एंटीकोलिनर्जिक होते हैं जो पार्किंसंस डिजीज में यूज किए जाते हैं, है ना। तो बी पी टी तीन ड्रग आती है, बाईपेरिडन, प्रोसाइक्लिडिन और आपका ट्राईहेक्सीफेनिडाइल या बेंजहेक्सोल आता है। तो ये तीनों हमारे एंटी पार्किंसंस मतलब कि ऐसे एंटीकोलिनर्जिक है जिनको पार्किंसंस डिजीज के लिए यूज किया जाता है। तो ये हो गई हमारे क्या एंटीकोलिनर्जिक ड्रग। कोलिनर्जिक पढ़ ली, एंटीकोलिनर्जिक पढ़ ली। अभी आपका एड्रीनर्जिक ड्रग है ना, सिम्पैथोमिमेटिक ड्रग बोल दो इनको। थेरेप्यूटिक क्लासिफिकेशन है एड्रीनर्जिक ड्रग्स का। तो प्रेशर एजेंट्स आते हैं noradrenaline, ephedrine, dopamine, phenylephrine, methoxamine, mephentermine, है ना। कार्डियक स्टिमुलेंट्स में एड्रेनलिन, आइसोप्रेनालिन, डोब्यूटामिन। ब्रोंकोडायलेटर्स में आइसोप्रेनालिन आता है, साल्ब्यूटामोल जिसे एर्ब्यूटेरोल भी कहते हो, terbutaline, salmeterol, formoterol, bambuterol. CNS stimulants में एम्फेटामिन, डेक्स एम्फेटामिन, मिथएम्फेटामिन। एनोरेक्टिक्स में हमारा क्या आता है, फेनफ्लूरामिन, डेक्सफेनफ्लूरामिन, सीब्यूट्रामिन। ओके, फिर आपके nasal decongestant phenylephrine, xylometazoline, pseudoephedrine, oxymetazoline, phenyl propano propanol amine और नेफाजोलिन। यूटेराइन रिलैक्सेंट्स एंड वैसोडाइलेटर्स में हमारे रिटोड्रिन आता है, आइसोक्सुप्रिन आता है, साल्ब्यूटामोल और टर्ब्यूटालिन। ये हमारे एड्रीनर्जिक ड्रग मतलब कि सिम्पैथोमिमेटिक की बात हो गई। अभी बात करेंगे सिम आ, जो है सिम्पैथोलिटिक, है ना। जैसे आपने एंटीकोलिनर्जिक को पैरासिम्पैथोलिटिक कहा था, ऐसे ही एंटी एड्रीनर्जिक को आप कह दोगे सिम्पैथोलिटिक, है ना, सिम्पैथोलिटिक्स, एंटी एड्रीनर्जिक ड्रग। तो इसमें एड्रीनर्जिक के रिसेप्टर आपने अल्फा और बीटा पढ़े हुए हैं, तो इसमें एक तो आपके एक तो अल्फा ब्लॉकर आएंगे, एक आपके बीटा ब्लॉकर्स आते हैं, है ना। तो अल्फा ब्लॉकर्स क्लासिफिकेशन है एंटी एड्रीनर्जिक ड्रग का। तो अल्फा ब्लॉकर्स में कौन कौन सी ड्रग आती है, बीटा ब्लॉकर में कौन कौन सी आती है। अल्फा ब्लॉकर में नॉन इक्विलिब्रियम टाइप में बीटा हेलो एल्काइल अमीन्स में फिनॉक्सी बेंजामिन आता है। इक्विलिब्रियम टाइप जो कॉम्पिटिटिव होते हैं उनमें नॉन सेलेक्टिव होते हैं और एक सेलेक्टिव होते हैं। नॉन सेलेक्टिव में हमारा इरगोट अल्कलॉइड्स में एर्गोटामिन, एर्गोटॉक्सिन आता है। हाइड्रोजिनेटेड एर्गोट अल्कलॉइड में डाईहाइड्रो एर्गोटामिन, डाईहाइड्रो एर्गोटॉक्सिन। इमिडाजोलिन्स में टोलाजोलिन, फेंटोलामिन। मिसलेनियस में क्लोरप्रोमाजिन, है ना। फिर आपके हैं ब्लॉकिंग अल्फा वन सेलेक्टिव। अभी सेलेक्टिव की बात करोगे तो अल्फा वन सेलेक्टिव ब्लॉकर और अल्फा टू सेलेक्टिव ब्लॉकर। तो अल्फा वन सेलेक्टिव ब्लॉकर में जोसिन वाले ड्रग याद रखो, प्राजोसिन, टीराजोसिन, डोक्साजोसिन, टैमसुलोसिन। और सेलेक्टिव अल्फा टू की बात करोगे, सेलेक्टिव अल्फा टू ब्लॉकर की, तो योहिम्बिन आता है, है ना। अब अल्फा ब्लॉकर की कर ली बात आपने, सेलेक्टिव नॉन सेलेक्टिव की बात हो गई। अभी बीटा की बात करो, बीटा ब्लॉकर की बात करो, इसमें नॉन सेलेक्टिव और सेलेक्टिव आएंगे। नॉन सेलेक्टिव मतलब कि बीटा वन और बीटा टू किसी को भी ब्लॉक कर देते हैं। तो नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर्स में विदाउट इंट्रिंसिक सिम्पैथोमिमेटिक एक्टिविटी वाली ड्रग में प्रोप्रानोलोल, सोटेलोल, टिमोलोल आता है। विद इंट्रिंसिक सिम्पैथोमिमेटिक एक्टिविटी में पिंडोलोल आता है। With additional alpha blocking property मतलब कि नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर है प्लस साथ में ये अल्फा को भी ब्लॉक कर रहे हैं, अल्फा प्लस बीटा दोनों को ब्लॉक करेंगी, दो ड्रग पढ़ते हो, लैबिटालोल एंड कार्वेडिलोल, है ना। तो ये बात हो गई हमारी जो नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर की। अभी बात कर लो selective beta one blocker. Selective beta one blocker को आप कार्डियो सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर भी कहते हो। क्या कहते हो? कार्डियो सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर भी कहते हो। कौन कौन सी ड्रग आती हैं भाई? मीटोप्रोलोल आता है, एटिनोलोल आता है, एसब्यूटोलोल आता है, बिसोप्रोलोल, एस्मोलोल, बिटाक्सोलोल, सेलिप्रोलोल, नाबिवोलोल। तो मैंने आपको इसको माँ बेबी नो सेल से भी आपको माँ बेबी नो सेल है ना, इससे भी आपको बताया हुआ था, है ना। मीटोप्रोलोल, एटिनोलोल, एसब्यूटोलोल, है ना, बिसोप्रोलोल, एस्मोलोल, बिटाक्सोलोल, सेलिप्रोलोल और नाबिवोलोल, है ना। तो ये कार्डियो सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर मतलब कि बीटा वन सेलेक्टिव ब्लॉकर की बात हो रही है, तो सारी ड्रग याद रखनी है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है इनकी, है ना। फिर आपके ये हो गए हमारे क्या, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम वाली ड्रग्स आ गई, हो गई कंप्लीट, है ना। अभी आपके आते हैं autacoids and related drugs. तो इसमें आपके जो कौन से अमीन ऑटोकोइड्स है, कौन से लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स है, तो कौन से पेप्टाइड ऑटोकोइड्स होते हैं, तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन बना हुआ है। तो अमीन ऑटोकोइड्स में दो ड्रग आती है, कौन सी? हिस्टामिन और सीरोटोनिन आता है। लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स जो होते हैं एल पी एल पी से याद रखो। लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स में प्रोस्टाग्लैंडिन्स होता है, ल्यूकोट्राइन्स आता है, प्लेटलेट एक्टिवेटिंग फैक्टर आता है। लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स में prostaglandins, leukotrienes and platelet activating factors आता है। फिर पेप्टाइड ऑटोकोइड्स जो होते हैं, पेप्टाइड ऑटोकोइड्स में प्लाज्मा काइनिन आता है और एंजियोटेंसिन आता है। प्लाज्मा काइनिन जो होते हैं इसमें आपका एक तो कैलिडिन आता है, एक ब्रेडिकाइनिन आता है, है ना। तो ये याद रखना। लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स में आपका प्लाज्मा काइनिन और एंजियो सॉरी पेप्टाइड ऑटोकोइड्स में ना, प्लाज्मा काइनिन और एंजियोटेंसिन। प्लाज्मा काइनिन में ब्रेडिकाइनिन और कैलिडिन आता है और एंजियोटेंसिन है। तो ये हमारे हो गए amine derive autacoids, amine autacoids, lipid derive autacoids और पेप्टाइड ऑटोकोइड्स। अमीन ऑटोकोइड में हिस्टामिन और सीरोटोनिन आया और लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स में एलपी एलपी से याद रखो prostaglandin, leukotrienes and platelet activating factor. और जो आपके पेप्टाइड ऑटोकोइड्स है उसमें पीपीए, एक तो एंजियोटेंसिन आएगा इसमें, प्लाज्मा काइनिन में ब्रेडिकाइनिन और कैलिडिन आएगा, ठीक है। तो ये पेप्टाइड ऑटोकोइड्स हो गए, ठीक है। तो ये तीनों समझ आ गए ऑटोकोइड्स एंड रिलेटेड ड्रग्स के बारे में। ये आ, पूछते हैं इनके ऊपर भाई कौन सा अमीन ऑटोकोइड है, कौन सा लिपिड डिराइव ऑटोकोइड्स है, ठीक है। अभी आपके एंटी हिस्टामिनिक ड्रग का क्लासिफिकेशन देखो, मतलब कि H one histamine anti histaminic जो हिस्टामिन के एच वन रिसेप्टर को ब्लॉक कराएंगी, H one anti histaminic drug. तो इनमें एक तो हाईली सिडेटिव आती है, हाईली सिडेटिव में हमारे चार ड्रग आती है, डाइफिनहाइड्रामिन, डाइमिनहाइड्रिनेट, प्रोमिथाजिन, हाइड्रोक्सीजिन। ये क्या है हमारे highly sedative anti histaminic drug होती है, डाइफिनहाइड्रामिन, डाइमिनहाइड्रिनेट, प्रोमिथाजिन, हाइड्रोक्सीजिन।
मॉडरेटली सेडेटिव में pheniramine, chlor cyproheptadine, meclizine, buclizine, cinnarizine. Mild sedative में chlorpheniramine, dex dexchlorpheniramine, dimethindene, triprolidine, mebhydrolin, cyclizine, clemastine. और सेकंड जनरेशन जो एंटी हिस्टामिनिक होती है fexofenadine, loratadine, desloratadine, cetirizine, levocetirizine, azelastine, mizolastine, ebastine, rupatadine, ठीक है। बाकी एच वन एच, ये तो एच वन एंटी हिस्टामिन मतलब हिस्टामिन के एच वन रिसेप्टर को ब्लॉक करा रही थी, अभी हिस्टामिन के एच टू रिसेप्टर को ब्लॉक कराएंगे। उसमें टिडीन वाली ड्रग याद रखोगे, कौन सी? टिडीन वाली, लाइक सिमेटिडीन, रेंटिडीन, निजाटिडीन, फिमोटिडीन, ये टिडीन वाली ड्रग होती है, हिस्टामिन के एच टू रिसेप्टर को ब्लॉक कराती है। समझ आ गया। अब आपका जो है एक तो एंटी जो हिस्टामिन का हिस्टा एंटी हिस्टामिन ड्रग का इस टाइप का क्लासिफिकेशन हो गया। एक आपका ये केमिकल क्लासिफिकेशन है एंटी हिस्टामिनिक ड्रग का, भाई ये भी इंपॉर्टेंट है। क्लासिफिकेशन हमारा वही है एंटी हिस्टामिनिक ड्रग का ही है, ये केमिकल क्लासिफिकेशन है भाई। जैसे कौन सी, जैसे अमीनो अल्काइल ईथर डेरिवेटिव में कौन से आते हैं, तो हिस्टामिन जो एंटी हिस्टामिन ड्रग है ना वो इस टाइप से भी एग्जाम में हमारे में आती है, है ना, कि भाई डाइफिनहाइड्रामिन कौन सी क्लास की है, है ना, इस टाइप से। तो अमीनो अल्काइल ईथर डेरिवेटिव में डाइफिनहाइड्रामिन, डाइमिनहाइड्रिनेट, डॉक्साइलामिन, क्लेमास्टीन, ये अमीनो एल्काइल ईथर डेरिवेटिव में है। डाइफिनहाइड्रामिन, डाइमिनहाइड्रिनेट, डाइमिनहाइड्रिनेट, डॉक्साइलामिन और क्लिमास्टीन, है ना, ट्रिपल डी और सी, ठीक है। Diphenhydramine, dimenhydrinate, doxylamine, clemastine. Ethylene diamine derivative mepyramine और पायरिलामिन और ट्राईपैलिनामिन आता है इथाइलिन डाइअमीन डेरिवेटिव में। प्रोपाइलामीन में फेनिरामिन, क्लोरफेनिरामिन, ब्रोमफेनिरामिन भी होता है। फिनोथायाजीन्स में प्रोमिथाजीन, ट्राइमीपिराजीन आता है। पाइपराजीन डेरिवेटिव में हाइड्रोक्सीजीन, साइक्लिजिन, क्लोरसाइक्लिजिन, मिक्लिजिन, ब्यूक्लिजिन, सिनारिजिन आता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब आपकी क्या आती है एनसेड्स। एनसेड्स का फुल फॉर्म भाई पता होना चाहिए, non steroidal anti inflammatory drugs होती है हमारे एनसेड्स। क्या होता है? Non steroidal anti inflammatory drugs होते हैं हमारे एनसेड्स, है ना। तो ये एनाल्जेसिक होते हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी होते हैं और एंटीपायरेटिक एक्टिविटी रखते हैं। एनाल्जेसिक होते हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी होते हैं और एंटीपायरेटिक होते हैं हमारे एनसेड्स। तो भाई क्लासिफिकेशन पढ़ लो एनसेड्स का। तो देखिए देख तो आपका जो एनसेड्स क्या non steroidal anti inflammatory drug क्या कराते हैं, कोक्स जो होता है साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम को इनहिबिट कराते हैं। एक तो ड्रग होगी कि भाई नॉन सेलेक्टिव कोक्स इनहिबिटर, जो कोक्स वन कोक्स टू दोनों को, जो मतलब कि नॉन सेलेक्टिव है ये नॉन, एक तो सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर आते हैं, एक non selective COX inhibitor, COX one और कोक्स टू किसी को भी इनहिबिट करा सकती है, है ना। तो वो आपके होते हैं एनसेड्स, ट्रेडिशनल एनसेड्स। सैलिसिलेट्स में एस्प्रिन आता है, भाई क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। सैलिसिलेट्स में एस्प्रिन आता है, प्रोपियोनिक एसिड डेरिवेटिव जिसमें आता है, नाप्रोक्सन आता है, ketoprofen, flurbiprofen. Anthranilic acid derivative is mefenamic acid. Aryl acetic acid derivative में डिक्लोफिनेक, एसिक्लोफिनेक आता है। ऑक्सीकैम डेरिवेटिव ओटीपी से पिरोक्सिकैम, टिनॉक्सिकैम आता है। पायरोलोपायरोल डेरिवेटिव में किटोरोलैक आता है। इंडोल डेरिवेटिव में इंडोमिथासिन आता है। पायराजोलोन डेरिवेटिव में फिनाइल ब्यूटाजोन एंड ऑक्सीफन ब्यूटाजोन आता है। ये हमारा क्लासिफिकेशन हुआ किसका, ये मतलब कि आ, जो है नॉन सेलेक्टिव कोक्स इनिबिटर है, है ना। अभी तो ये नॉन सेलेक्टिव है। अब आपके होते हैं प्रेफरेंशियल कोक्स टू इनिबिटर, जिसमें निमेसुलाइड आता है, मिलोक्सिकैम, नाब्यूमिटोन, ये क्या प्रेफरेंशियल कोक्स टू इनिबिटर। फिर सेलेक्टिव कोक्स टू इनिबिटर में कोक्सिब वाली ड्रग आती है, जैसे कि सेलिकोक्सिब, इटोरिकोक्सिब, पैरिकोक्सिब। फिर एक ड्रग आती है एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक तो होती है but poor anti inflammatory action होता है। हमने देखा हमारे जो एनसेड्स है, ट्रेडिशनल एनसेड्स है, वो एनाल्जेसिक है, एंटीपायरेटिक, एंटी इन्फ्लामेटरी भी है, लेकिन ये जो क्लास है ये एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक तो है but poor anti inflammatory action होता है, जैसे कि आपका पैरासीटामोल। आप कहें कि भाई पैरासीटामोल जो है ये एनाल्जेसिक है, एंटीपायरेटिक है, बट इसमें एंटी जो इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी होती है ना वो नहीं होती भाई पैरासीटामोल में, मतलब कि बिल्कुल बहुत ज़्यादा पुअर होती है, ना के बराबर होती है एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी, है ना। तो एक क्वेश्चन बनता है कौन सी ड्रग है भाई जो एनाल्जेसिक है, एंटीपायरेटिक है but poor anti inflammatory activity है। तो तीन तो आपको वो दे देंगे, जैसे एस्प्रिन दे दी, डिक्लोफिनेक दे दी, इंडोमिथासिन दे दी। फोर्थ ड्रग आपको पैरासीटामोल मिलेगी उसमें, तो इसकी होती है पुअर एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी हमारी पैरासीटामोल, है ना। तो देखो भाई इनमें पैरामिनोफिनोल डेरिवेटिव में पैरासीटामोल आता है, एसिटामिनोफेन भी जिसे कहते हो। पायराजोलोन डेरिवेटिव में मिटामिजोल, डाइपायरोन या एंड प्रोपिफिनाजोन आता है। बेंजोक्साजोसिन डेरिवेटिव में निफोपैम आता है। ये हो गए हमारे non steroidal anti inflammatory drug का क्लासिफिकेशन। अब है हमारा एंटी रूमेटॉइड ड्रग जो रूमेटॉइड अर्थराइटिस में यूज करते हो, एंटी रूमेटॉइड ड्रग जिन्हें कहा जाता है। तो रूमेटॉइड अर्थराइटिस हमारा ऑटो इम्यून डिजीज होता है। तो इसमें दो टाइप की ड्रग आती है, कौन कौन सी आती है, एक तो आपकी होती है डीमार्ड्स आते हैं, disease modifying anti rheumatoid drug, एक आपके बायोलॉजिकल रेस्पॉन्स मॉडिफायर आता है। दो टाइप की ड्रग इसमें यूज करते हो। Disease modifying anti rheumatoid drugs में कौन कौन सी ड्रग आती है, पहले ये देखो डीमार्ड्स, है ना, डीमार्ड्स बोलते हो, है ना, शॉर्ट में डीमार्ड्स कहा जाता है disease modifying anti rheumatic drugs को। इम्यूनोसप्रेसेंट्स आते हैं जिसमें मिथोट्रिक्सेट, एजाथायोप्रिन, साइक्लोस्पोरिन आता है। ये क्या इम्यूनोसप्रेसेंट्स हैं जो डीमार्ड्स में आते हैं, जो एंटी रूमेटिक ड्रग पढ़ रहे हो आप, है ना। इम्यूनोसप्रेसेंट्स में मिथोट्रिक्सेट आ गया, एजाथायोप्रिन आ गया, साइक्लोस्पोरिन आ गया। मिथोट्रिक्सेट आप कैंसर में भी यूज करोगे, एंटी कैंसर ड्रग होती है, फोलेट एंटागनिस्ट, वहां पर भी मिथोट्रिक्सेट है, वो मिथोट्रिक्सेट यहाँ पर रूमेटॉइड अर्थराइटिस में भी यूज होती है मिथोट्रिक्सेट, है ना, ठीक है। तो ये हमारे इम्यूनोसप्रेसेंट्स आ गए। फिर सल्फासालाजीन यूज होता है, क्लोरोक्विन और हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन, क्लोरोक्विन जो मलेरिया में एंटी मलेरियल ड्रग होती है वो यहाँ पर भी है। लेफ्लुनोमाइड आता है, गोल्ड सोडियम थायोमेलेट और एनोफिन आता है, डी पेनिसिलामिन जो आप पढ़ते हो विल्सन डिजीज में, है ना।
हम कॉपर की पॉइजनिंग में देते हैं ये D penicillamine as a antidote, copper chelating agent होता है, वो यहाँ पर भी आता है। ये हमारे हो गए DMARDs. DMARDs disease modifying anti rheumatoid drug. Immunosuppressants में methotrexate, azathioprine, cyclosporine, sulfasalazine, chloroquine, hydroxychloroquine, leflunomide, gold sodium thiomalate और एनोफिन एंड डी पेनिसिलामिन। डीमार्ड्स हो गए। अब बीआरएम देखो, बायोलॉजिकल रेस्पॉन्स मॉडिफायर, इसमें आपके कौन कौन से आते हैं? टीएनएफ अल्फा इनिबिटर्स आते हैं। इंटरल्यूकिन वन एंटागनिस्ट में एक ही ड्रग है एनाकिनरा। इंटरल्यूकिन वन एंटागनिस्ट में anakinra, TNF alpha inhibitor में infliximab, adalimumab, etanercept. Infliximab, adalimumab, etanercept आपके हैं टीएनएफ अल्फा इनिबिटर होते हैं और इंटरल्यूकिन वन एंटागनिस्ट में एनाकिनरा। ये बायोलॉजिकल रेस्पॉन्स मॉडिफायर हो गए और डीमार्ड्स बता दिए, ये हमारे हो गई रूमेटॉइड अर्थराइटिस की ड्रग। बाकी एडजुवेंट ड्रग में कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स में प्रेडनिसोलोन अदर्स आ जाएगा, ठीक है। तो रूमेटॉइड अर्थराइटिस की एंटी रूमेटॉइड ड्रग हो गई। अब भाई गाउट देख लो, गाउट में आपको पता ही है यूरिक एसिड का एक्यूमुलेशन हो जाता है, है ना, यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन कम हो जाता है, जिससे कि यूरिक एसिड जो है एक्यूमुलेट हो जाता है। तो कौन कौन सी ड्रग है जो गाउट में यूज़ करते हो? भाई गाउट हमारा क्या है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर में आता है, है ना। गाउट क्या है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होता है। तो भाई एक तो एक्यूट गाउट में ड्रग यूज़ होती है, एक क्रोनिक गाउट में। तो कौन से एक्यूट गाउट में यूज़ करोगे, कौन सी क्रोनिक गाउट में यूज़ करोगे? एक्यूट गाउट की बहुत ही फेमस ड्रग पढ़ते हो कॉल्चिसिन के बारे में, बहुत बार भाई क्वेश्चन आया एग्जाम में। कॉल्चिसिन हो गया, एक्यूट गाउट में यूज़ करेंगे, एनसेड्स को यूज़ करोगे, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स को यूज़ करोगे एक्यूट गाउट में। और जो क्रोनिक गाउट है उसमें कौन कौन सी ड्रग यूज़ कर लोगे, यूरिकोस यूरिक ड्रग यूज़ करोगे भाई, जो यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन जो होता है उसको एनहेंस करा देती है। प्रोबेनेसिड एंड सल्फिन पैराजोन आता है। एक होता है सिंथेसिस इनहिबिटर, जो यूरिक एसिड के सिंथेसिस को इनहिबिट करा देगी, जैसे कि एलोप्यूरिनॉल जो ज़ैंथिन ऑक्सीडेज इनहिबिटर होता है, ये ज़ैंथिन ऑक्सीडेज एंजाइम को इनहिबिट करा देगा, जिससे कि यूरिक एसिड के सिंथेसिस इनहिबिट हो जाती है। तो ये हमारे क्रोनिक गाउट की ड्रग है और एक्यूट गाउट की ये हमने पढ़ ली, हमारी होगी गाउट की ड्रग्स, ठीक है। तो ये हो गया। अब जो है क्या पढ़ोगे भाई, एंटीरूमेटॉइड पढ़ ली, गाउट की ड्रग पढ़ ली, एनसेड्स पढ़ लिए, है ना। अब हमारे हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम की ड्रग्स, है ना। रेस्पिरेटरी सिस्टम की ड्रग में ड्रग फॉर कफ पढ़ते हो, है ना। तो इसमें फेरेंजियल डिमल्सेंट्स आते हैं, जो लोजेंजेस आएगा, कफ ड्रॉप्स आएगा, आपका लिंक्टस कंटेनिंग सिरप आती है, ग्लिसरीन लिकोरिस आता है। एक्सपेक्टोरेंट्स जो होती है जिन्हें म्यूकोकाइनेटिक्स भी कहते हो ना, तो एक्सपेक्टोरेंट्स में एक तो ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर्स आते हैं और एक म्यूकोलिटिक्स आते हैं। म्यूकोलिटिक्स जो म्यूकस का ब्रेक डाउन कराएंगे। अब देखिए यहाँ पर मैकेनिज्म छुपा है। अब आपसे कह देंगे कि भाई कौन सी ड्रग है जो म्यूकस का, का ब्रेक डाउन कराएगी, है ना, इस टाइप से पूछ लिया, है ना। तो आपकी म्यूकोलिटिक्स वाली कोई आपको मिल जाएगी, उसमें ब्रोमहेक्सिन टाइप कोई ड्रग, है ना। तो एक्सपेक्टोरेंट में एक तो आपके क्या है, ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर्स है, एक म्यूकोलिटिक्स है। ब्रोंकियल सिक्रेशन एनहेंसर्स में सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट है, potassium iodide, guaifenesin, balsam of tolu, vasaka, ammonium chloride आता है। म्यूकोलिटिक्स जो ब्रेक डाउन कराते हैं म्यूकस का ब्रेक डाउन कराएंगे एंड इंक्रीज कराते हैं इसकी विस्कोसिटी को। ब्रोमहेक्सिन चार ड्रग है, B A A C, bromhexine, ambroxol, acetylcysteine, carbocisteine, bromhexine, ambroxol, acetylcysteine, carbocisteine. अब इसमें लिखा हुआ है एम्ब्रोक्सोल क्या मेटाबोलाइट होता है ब्रोमहेक्सिन का, है ना। तो ये हो गई हमारी ड्रग फॉर कफ, है ना। फिर आपके इसमें ये तो एक्सपेक्टोरेंट थे, है ना, जो प्रोडक्टिव कफ में यूज़ करते हो, एक ड्राई कफ में यूज़ करते हो, वो हमारे एंटीटसिव्स होते हैं जो ड्राई कफ में यूज़ किए जाते हैं। इन्हें कफ सेंट्रल सप्रेसेंट भी कहा जाता है एंटीटसिव्स को, किसमें, ड्राई कफ में यूज़ करते हैं। तो इसमें देखिए ओपियोइड्स वाले ड्रग आते हैं, कोडिन, फोलकोडिन आता है। नॉन ओपियोइड्स में आपका नोस्कैपिन, डेक्स्ट्रोमिथोर्फन, क्लोफिडियानोल आता है। एंटीहिस्टामिनिक जो एज एंटीटसिव यूज होते हैं, क्लोरफेनिरामिन, डाइफिनहाइड्रामिन, प्रोमिथाजिन आता है। एडजुवेंट एंटीटसिव्स में ब्रोंकोडायलेटर में आपका साल्ब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन आ जाएगा, है ना। तो ये मैंने आपको बताई दिया। अभी एक्सपेक्टोरेंट तो प्रोडक्टिव कफ में पढ़ोगे, यूज़ करोगे, और जो एंटीटसिव्स होते हैं ड्राई कफ, जो अनप्रोडक्टिव कफ होता है ड्राई कफ में यूज़ करते हैं, है ना। तो समझ आ गई ड्रग फॉर कफ, है ना। अब हमारी ड्रग फॉर ब्रोंकियल अस्थमा, भाई ब्रोंकियल अस्थमा है, अस्थमा में कौन कौन सी ड्रग दोगे भाई, ऐसी ड्रग दोगे जो ब्रोंकोडायलेशन करा दे, जैसे कि हम पढ़ते हैं साल्ब्यूटामोल बीटा टू एगोनिस्ट होता है, ब्रोंकियल अस्थमा में यूज़ किया जाता है, है ना। तो वो सारी ड्रग यहाँ पर आ जाएंगी। तो ब्रोंकियल अस्थमा वाले ड्रग पढ़ लो, है ना। तो इसमें ब्रोंकोडायलेटर्स आते हैं, बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक्स मतलब कि बीटा टू एगोनिस्ट, है ना। तो इसमें आपका salbutamol, terbutaline, bambuterol, salmeterol, formoterol, ephedrine आता है, है ना। साल्ब्यूटामोल शॉर्ट एक्टिंग होता है, ये टिरोल वाले जो है ना बैम्बिटिरोल, साल्मेटिरोल, ये लॉन्ग एक्टिंग होते हैं, थोड़ा सा ये भी ध्यान रखना, है ना। तो ये बीटा टू एगोनिस्ट हो गए। फिर मिथाइल ज़ैंथीन्स यूज होते हैं अस्थमा में, भाई देखो मिथाइल ज़ैंथीन्स भी यूज हो रहे हैं, theophylline anhydrous, aminophylline, choline theophyllinate, hydroxyethyl theophylline, theophylline ethanolo ethanolate of piperazine, doxofylline, ये मिथाइल ज़ैंथीन्स हो गए। अब देखिए कुछ आपके एंटीकोलिनर्जिक भी होते हैं, क्योंकि देखो भाई हमारा जो कोलिनर्जिक ड्रग है वो तो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन कराते हैं, लेकिन जो एंटीकोलिनर्जिक होते हैं ब्रोंकोडायलेशन कराती है, इस करके ना उन्हें अस्थमा में यूज़ करते हैं। तो कौन कौन से एंटीकोलिनर्जिक है जो अस्थमा में यूज़ करते हो ब्रोंकियल अस्थमा में, तो दो होते हैं, इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड और टायोट्रोपियम ब्रोमाइड, है ना। तो इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड और टायोट्रोपियम ब्रोमाइड ऐसे एंटीकोलिनर्जिक होते हैं जो ब्रोंकियल अस्थमा में यूज़ किए जाते हैं, है ना। चलो भाई कहानी समझ आ गई। अब हमारे ल्यूकोट्राइन एंटागनिस्ट होते हैं, मोंटेल्यूकास्ट, जाफिरल्यूकास्ट, क्या है, ल्यूकोट्राइन एंटागनिस्ट होते हैं। मास्ट सेल स्टेबलाइजर होते हैं, सोडियम क्रोमोग्लाइकेट और कीटोटिफन। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स होते हैं जिसमें सिस्टमिक आएंगे और क्या आएंगे, इनहेलेशनल। सिस्टमिक में hydrocortisone, prednisolone and other. Inhalational में beclomethasone, dipropionate, budesonide, fluticasone propionate, flunisolide और साइक्लिसोनाइड, है ना, ये सारे कोर्टिकोस्टेरॉइड्स हैं। भाई देखो क्लासिफिकेशन सारे इंपॉर्टेंट है। बाकी ये कफ वाले ड्रग का ब्रोंकियल अस्थमा वाला, जैसे कि मास्ट सेल स्टेबलाइजर है, ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागनिस्ट है, है ना, ये सारे ही देखो भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। एंटी आईजीई एंटीबॉडी में ओमेलिजुमैब आता है, ठीक है। तो ये हो गई हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम की ड्रग्स का क्लासिफिकेशन। ओके, अब है हमारी हॉर्मोन्स वाले में। देखो भाई हॉर्मोन्स वाले ड्रग जो आती है उसमें कौन कौन सी ग्लैंड से कौन कौन से हार्मोन रिलीज होते हैं, ये भी बेसिक सा क्वेश्चन उठ के आता है यहाँ से कि भाई जैसे आपकी पिट्यूटरी की लोब है, एंटीरियर लोब के कौन से हार्मोन है, थायरोक्सिन कहाँ से रिलीज हो रहा है, कैल्सिटोनिन किसका हार्मोन है, इस टाइप से पैराथॉर्मोन्स है ना, ये सारे आपको पढ़ने होते हैं। तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो है इसकी एंटीरियर लोब होती है, मिडिल लोब और आपकी जो इंटरमीडिएट लोब होती है। एंटीरियर लोब होती है पिट्यूटरी की, एक इंटरमीडिएट होती है, एक पोस्टीरियर होती है। तो एंटीरियर लोब से कौन कौन से हार्मोन सिक्रेट होते हैं, तो growth hormone, prolactin, thyrotropic hormone मतलब कि T S thyroid stimulating hormone, follicle stimulating hormone F S H होता है, L H luteinizing hormone, adrenocorticotrophic hormone A C T H, ये सारे आपके पिट्यूटरी के एंटीरियर लोब के हार्मोन है। फिर आपके इंटरमीडिएट लोब होते हैं पिट्यूटरी की, उससे कौन सा हार्मोन सिक्रेट होता है, मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है। और पोस्टीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन जो है ऑक्सीटोसिन एंड वैसोप्रेसिन होते हैं, है ना। तो ये पिट्यूटरी के हार्मोन हो गए। भाई ये ऑक्सीटोसिन वाला तो बहुत बार एग्जाम है, मतलब कितने एग्जाम में क्वेश्चन बन गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई। जैसे कि आपका वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन दोनों ही एग्जाम में आते हैं, तो ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन है, ध्यान रखना है, ठीक है। थायराइड ग्लैंड की बात करो, है ना, तो आपने पिट्यूटरी ग्लैंड की बात कर ली, अब थायराइड की बात करो। थायराइड ग्लैंड के तीन हार्मोन पढ़ लो बस, T three T four calcitonin, है ना। टी थ्री टी फोर तो पता है, और कैल्सीटोनिन भी थायराइड ग्लैंड से ही रिलीज होता है। टी थ्री को ट्राई आयोडोथायरोनिन कहते हो, टी फोर को थायरोक्सिन कहते हो। पैराथायरॉयड ग्लैंड से पैराथॉर्मोन्स रिलीज होते हैं। एड्रिनल ग्लैंड जो किडनी के ऊपर प्रेजेंट होती है ना, दो किडनी होती है तो दो ही एड्रिनल ग्लैंड होती है, ठीक है। इसको सुप्रा रीनल, रीनल वर्ड किडनी के लिए होता है, किडनी के ऊपर है तो सुप्रा रीनल ग्लैंड भी कहते हो। तो इसमें कॉर्टिकोइड, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स में कोर्टिसोन, मिनरलोकॉर्टिकॉइड। अच्छा, इसमें जो आपके एड्रिनल ग्लैंड्स है, इसका जो कोर्टेक्स वाला पार्ट होता है, है ना, और एक मेडुला वाला पार्ट होता है। मेडुला से तो एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन सिक्रेट होते हैं, और कोर्टेक्स वाला पार्ट जो होता है उससे आपका ग्लूकोकोर्टिकोइड, मिनरलोकोर्टिकोइड और सेक्स स्टीरोइड सिक्रेट होते हैं। ग्लूकोकोर्टिकोइड में कोर्टिसोन आ गया, मिनरलोकोर्टिकोइड में एल्डोस्टेरोन आ गया, सेक्स स्टीरोइड में प्रोजेस्टेरोन एंड एस्ट्रोजन आ गया, ठीक है। पैनक्रियाज, अब भाई पैनक्रियाज को बोलते हो हिटीरोक्राइन ग्लैंड। क्या बोलते हो? हिटीरोक्राइन ग्लैंड। ये एक्सोक्राइन फंक्शन भी परफॉर्म करती है और एंडोक्राइन फंक्शन भी परफॉर्म करती है, इसलिए इसको कहते हो हिटीरोक्राइन ग्लैंड। पैनक्रियाज से आपका ग्लूकागोन, है ना, पैनक्रियाज में आइलेट ऑफ लैंगरहैंस की जो बीटा सेल्स होती है वहाँ से इंसुलिन रिलीज होता है, अल्फा सेल से ग्लूकागोन, एंड जो इसमें सोमैटोस्टेटिन भी रिलीज होता है, है ना।
तो ये आपके पेनक्रियाज के हार्मोन है, है ना। कौन सा? इंसुलिन, ग्लूकागोन, सोमैटोस्टेटिन। फिर आपके टेस्टिस से टेस्टोस्टेरोन, लैडिक सेल्स पढ़ते हो टेस्टिस में, है ना, लैडिक सेल्स जो होती है वहाँ से हमारा टेस्टोस्टेरोन सिक्रेट होता है, और ओवरी से प्रोजेस्टेरोन। ओके, तो ये सारे हार्मोन्स के बारे में हो गए। अब भाई इंसुलिन की प्रेपरेशंस के ऊपर भी क्वेश्चन बनता है बहुत बार कि भाई कौन सी अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग मतलब रैपिड एक्टिंग प्रेपरेशन है, कौन सी शॉर्ट एक्टिंग है, कौन सी इंटरमीडिएट एक्टिंग है, कौन सी लॉन्ग एक्टिंग है। तो फास्ट एक्टिंग कह दो, रैपिड एक्टिंग कह दो, या अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन की प्रेपरेशंस कह दो। लिस्प्रो, एस्पार्ट, ग्लूलिसाइन आपकी रैपिड एक्टिंग है, फास्ट एक्टिंग है, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन की प्रेपरेशंस है। शॉर्ट एक्टिंग में रेगुलर या सोल्यूबल इंसुलिन आता है, इंटरमीडिएट एक्टिंग में आपका इंसुलिन जिंक सस्पेंशन या लेंटे आता है, और न्यूट्रल प्रोटामिन हैजडोन एनपीएच आइसोफेन इंसुलिन आता है इंटरमीडिएट एक्टिंग में। लॉन्ग एक्टिंग में प्रोटामिन जिंक इंसुलिन आएगा, डेटिमर, डिग्लूडेक और ग्लारगीन आता है। ये लॉन्ग एक्टिंग प्रेपरेशंस है इंसुलिन की, ठीक है। तो ये इंसुलिन की प्रेपरेशंस हो गई। भाई इंसुलिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। बाकी ये अमीनो एसिड से मिल मिल के बना हुआ एक प्रोटीन है इंसुलिन। तो इसकी ए चेन में कितने हैं अमीनो एसिड, बी चेन में कितने हैं, टोटल 51 अमीनो एसिड होते हैं। चेन ए में 21 होते हैं और चेन बी में 30 होते हैं, याद रख लेना, है ना। तो आपका अब है हमारे ओरल हाइपोग्लाइसेमिक्स, है ना। तो टाइप टू डायबिटीज मेलिटस में हम यूज़ करते हैं ओरल हाइपोग्लाइसेमिक्स, मतलब कि ओरल ही देते हैं, हाइपोग्लाइसेमिया कराते हैं, ग्लूकोज का लेवल कम कराते हैं, क्योंकि हमारे डायबिटीज़ में क्या है, ग्लूकोज ज़्यादा हो रहा है, ग्लूकोज ज़्यादा हो जाता है क्योंकि इंसुलिन कम हो जाता है तो ग्लूकोज ज़्यादा हो जाता है, है ना। हाइपरग्लाइसेमिया हो रखा है, तो ये ड्रग क्या करेंगे, ग्लूकोज के लेवल को कम कराएंगे, हाइपोग्लाइसेमिक्स कहते हैं इनको, है ना। तो इसमें आपके सल्फोनाइल यूरियाज आते हैं। सल्फोनाइल यूरियाज क्या करते हैं, ब्लॉक कराते हैं पोटेशियम चैनल को, इंसुलिन को रिलीज, इंसुलिन का रिलीज जो होता है पेंक्रियाज से उसको स्टिमुलेट कराते हैं हमारे सल्फोनाइल यूरियाज, है ना। तो इसमें फर्स्ट जनरेशन होती है, सेकंड जनरेशन की ड्रग होती है। सल्फोनाइल यूरियाज में फर्स्ट जनरेशन में टोलब्यूटामाइड और क्लोरप्रोपामाइड आएगा, और सेकंड जनरेशन सल्फोनाइल यूरियाज में ग्लिबनक्लेमाइड, ग्लिपिजाइड, ग्लिक्लेजाइड, ग्लिमेपिराइड जी वाले ड्रग आती हैं। सल्फोनाइल यूरियाज में first generation and second generation. First generation में टोलब्यूटामाइड, क्लोरप्रोपामाइड आया, सेकंड जनरेशन में जी वाली ग्लिबनक्लेमाइड को ग्लाइब्यूराइड भी कहते हो, ग्लाइब्यूराइड, है ना, ग्लिपिजाइड, ग्लिक्लेजाइड, ग्लिमेपिराइड, है ना। तो ये हमारे हो गए सल्फोनाइल यूरियाज। और इनका साइड इफेक्ट क्या है, हाइपोग्लाइसीमिया करा देंगे। किसी भी ड्रग का साइड इफेक्ट क्या है, उसका जो वो जो एक्शन है ना उसको सीवियर करा दो। हाइपोग्लाइसीमिया करा रहे हैं, बहुत ही सीवियर करा देंगे, ज़्यादा करा देंगे, वो आपका इसका साइड इफेक्ट देखने को मिलेगा कि हाइपोग्लाइसीमिया करा देंगे ना। बाइगोनाइड्स आते हैं, फेनफॉर्मिन, मेटफॉर्मिन आता है, तो ये लैक्टिक एसिडोसिस करा देते हैं भाई बाइगोनाइड्स। मैग्लिटिनाइड डेरिवेटिव में रैपाग्लिनाइड और नाटेग्लिनाइड आता है। देखिए दो क्लास, एक सल्फोनाइल यूरियाज होते हैं जो जो आ, क्या कहते हैं इंसुलिन का रिलीज जो है पेंक्रियाज से उसको स्टिमुलेट करा रही है। एक तो सल्फोनाइल यूरियाज कराते हैं, दूसरे आपके मैग्लिटिनाइड डेरिवेटिव जो मैग्लिटिनाइड एनालॉग होते हैं रैपाग्लिनाइड और नाटेग्लिनाइड, ये भी आपका पेंक्रियास से इंसुलिन का जो अस्क्रेशन होता है उसको स्टिमुलेट कराते हैं, है ना। फिर आपके थायाजोलिडिन डायोन्स में रोसी एंड पायो, रोसिग्लिटाजोन एंड पायोग्लिटाजोन आता है, और इनका रोसिग्लिटाजोन एंड पायोग्लिटाजोन जो थायाजोलिडिन डायोन्स में आते हैं, इनका साइड इफेक्ट है लीवर की टॉक्सिटी करा देते हैं। अल्फा ग्लूकोसाइडेज इनहिबिटर में एक कार्बोज, मिग्लिटोल और एक वोगली बायोज भी आता है। बाकी और भी न्यूअर ड्रग्स है जो इसमें नहीं लिखी मैंने, D P P four inhibitors होते हैं। D P P four inhibitor में ग्लिप्टन वाली आती है, लाइक सीटा ग्लिप्टन, है ना। S G L T two inhibitor में ग्लिफ्लोजिन वाली ड्रग आती है, ओके, तो वो भी थोड़ा सा आप इसमें देख लेना ना। नेक्स्ट ये हमारे हो गए हार्मोन्स के बारे में। अब हमारी ड्रग आती है कौन सी, drug acting on peripheral nervous system, है ना। तो कौन सी जो ड्रग है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पे काम करती हैं, तो इसमें आपके मसल रिलैक्सेंट्स आते हैं और लोकल एनेस्थेटिक, दो इसमें टाइप की ड्रग आएंगी। मसल रिलैक्सेंट्स में हमारे पेरिफेरली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स आते हैं और एक सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स आते हैं। जो पेरिफेरली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स होते हैं उसमें न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट आते हैं और एक क्या आता है डायरेक्टली एक्टिंग एजेंट्स आते हैं। तो पेरिफेरली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स जो हैं इनमें न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट्स में हमारा नॉन डिपोलराइजिंग कॉम्पिटेटिव ब्लॉकर होते हैं और एक डीपोलराइजिंग ब्लॉकर्स होते हैं, है ना, जो नॉन कॉम्पिटिटिव होते हैं। तो डीपोल नॉन डीपोलराइजिंग या कॉम्पिटिटिव ब्लॉकर्स में हमारे लॉन्ग एक्टिंग ड्रग्स में D tubocurarine, pancuronium, doxacurium, pipecuronium. Intermediate acting में विक्यूरोनियम, एट्राक्यूरियम, सिसएट्राक्यूरियम, रोक्यूरोनियम, है ना, रैपाक्यूरोनियम भी। शॉर्ट एक्टिंग में मिवाक्यूरियम। डीपोलराइजिंग ब्लॉकर्स में सक्सिनाइलकोलिन और डेकामिथोनियम आता है। ये हमारे हो गए क्या, न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट, है ना। डायरेक्टली एक्टिंग एजेंट्स में हमारा डैंट्रोलिन सोडियम और क्विनीन आता है, ओके। फिर हमारा सेंट्रली, ये तो हमने देखे पेरिफेरली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स। अब सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स में कौन कौन सी ड्रग आती है भाई, एक तो मिफनेसिन, कंजीनर में मिफनेसिन, कैरिसोप्रोडोल, क्लोरजोक्साजोन, क्लोरमीजानोन, मिथोकार्बामोल आता है। बेंजोडायजेपिन में डायजेपाम एंड अदर्स आ जाएगा। गाबा डेरिवेटिव में बैक्लोफन आता है, बैक्लोफन भी सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट से ध्यान रखना। और सेंट्रल अल्फा टू एगोनिस्ट में टिजानिडीन आता है, ठीक है। तो ये तो आपके मसल रिलैक्सेंट्स की बात हो गई, है ना। अभी जो drug acting on peripheral nervous system, उसमें आपके लोकल एनेस्थेटिक भी आते हैं। तो भाई लोकल एनेस्थेटिक का क्लासिफिकेशन और पढ़ो आप। देखो इसमें एक तो शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन वाले होते हैं, procaine, chloroprocaine. Intermediate duration of action वाले में आपका lidocaine, prilocaine. Long duration of duration of action में टेट्राकेन, ब्यूपिवाकेन, रोपिवाकेन, डाइब्यूकेन, जिसको सिंकोकेन भी कहते हो, है ना। और एक क्लासिफिकेशन इस तरीके से है भाई, कौन से एस्टर लिंक्ड होते हैं, कौन से अमाइड लिंकेज होती है। जो लोकल एनेस्थेटिक होते हैं इनमें ना लिंकेज के बेसिस पे भी इनको क्लासीफाई किया गया है कि भाई एस्टर लिंक्ड कौन से हैं और अमाइड लिंकेज कौन से हैं। तो बच्चे इसको याद रखते हैं भाई, जिसमें एक आई होगा वो तो हमारे एस्टर लिंक्ड होंगे और जिसमें दो आई होंगे वो हमारे अमाइड लिंक्ड होते हैं, है ना। तो cocaine, procaine, chloroprocaine, tetracaine, benzocaine सब में एक आई आ रहा है तो ये सारे एस्टर वाले हैं, एस्टर लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक। और देखो lidocaine, bupivacaine, dibucaine, prilocaine, ropivacaine सब में दो आई आ रहे हैं तो ये अमाइड लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक में आता है, ठीक है।
चलो भाई इतनी बात हो गई। तो ये पेरिफेरल जो drug acting on peripheral nervous system वाले ड्रग देख लिया हमने। अभी सीएनएस वाले ड्रग देखो, drug acting on central nervous system, है ना। तो इसमें हमारा जनरल एनेस्थेटिक ड्रग आती है, है ना, जनरल एनेस्थेटिक ड्रग। इसका क्लासिफिकेशन में क्या आता है, एक तो इनहेलेशनल होते हैं, एक इंट्रावीनस होते हैं। जब आप जनरल एनेस्थेटिक्स पढ़ते हो तो एक तो आपके इनहेलेशनल होते हैं और एक आपके इंट्रावीनस होते हैं, है ना। इनहेलेशनल में गैसेस में नाइट्रस ऑक्साइड आता है, वोलेटाइल लिक्विड्स में ether, halophane and halothane, enflurane, isoflurane, desflurane, sevoflurane, ये वोलेटाइल लिक्विड्स होते हैं जो इनहेलेशनल में आते हैं। इंट्रावीनस में कौन कौन सी ड्रग आती हैं, इंड्यूसिंग एजेंट्स आते हैं, स्लोअर एक्टिंग ड्रग्स आती हैं इंट्रावीनस में। इंड्यूसिंग एजेंट्स में थायोपेंटोन, मिथोहेक्सिटोन, प्रोपोफोल, इटोमिडेट आता है। स्लोअर एक्टिंग ड्रग्स में बेंजोडायजेपिन्स में डायजेपाम, लोराजेपाम, मिडाजोलाम आता है। Dissociative anaesthesia is produced by ketamine and opioid analgesia is produced by fentanyl. ये कीटामिन वाला भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन बना है, बाकी क्लासिफिकेशन से तो बना ही है, कौन से भाई हेलोथेन किस में आता है, है ना, इनहेलेशनल में है या इंट्रावीनस में है, इस टाइप से। तो ये हमारा हो गया जनरल एनेस्थेटिक का क्लासिफिकेशन। आपके सेडेटिव और हिप्नोटिक्स देखो, आप सीएनएस की ड्रग का क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हो भाई, drug acting on central nervous system, है ना। तो सेडेटिव और हिप्नोटिक्स जो आते हैं इसमें बार्बिचुरेट्स होते हैं, classified based on the duration of action के बेसिस पे बार्बिचुरेट्स को क्लासीफाई किया गया। Example of each class include, कौन कौन सी एग्जाम्पल है भाई, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग जो बार्बिचुरेट्स हैं, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग जिनका duration of action thirty minutes होता है, तो ये अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग है। इसमें थायोपेंटोन, मिथोऑक्सीटोन बहुत बार क्वेश्चन बन गया कि भाई अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग बार्बिचुरेट में कौन सा आता है, थायोपेंटोन एंड मिथोहेक्सिटोन आता है। शॉर्ट एक्टिंग जिनका ड्यूरेशन आपका टू आवर्स लिखा हुआ है, हेक्सोबार्बिटोन, साइक्लोबार्बिटोन, पेंटोबार्बिटोन, सीकोबार्बिटोन, है ना, हेक्सोबार्बिटोन, साइक्लोबार्बिटोन, पेंटोबार्बिटोन और सीकोबार्बिटोन आता है। इंटरमीडिएट एक्टिंग का ड्यूरेशन आपका थ्री टू सिक्स आवर्स होता है, एमोबार्बिटोन, ब्यूटोबार्बिटोन आता है, है ना। फिर लॉन्ग एक्टिंग में फिनोबार्बिटोन आता ही है जिसका ड्यूरेशन सिक्स आवर होता है। ये लॉन्ग एक्टिंग वाला भी फिनोबार्बिटोन भी कई बार एग्जाम में आया है ना। फिर बेंजोडायजेपिन्स में डायजेपाम, फ्लोराजेपाम, नाइट्राजेपाम, एल्प्राजोलाम, टिमाजेपाम, ट्राइएजोलाम, ये सारे बेंजोडायजेपिन्स होते हैं। ओके, तो और नॉन बेंजोडायजेपिन हिप्नोटिक्स जो होते हैं उसमें जी जेड वाली ड्रग आती है, है ना, जोल्पिडम, जोपिक्लोन, जेलप्लोन आता है, तीनों जेड वाली है, है ना। फिर आपका है क्लासिफिकेशन किसका, anti Parkinson's drug. Parkinson's disease में जो ड्रग यूज़ करते हो, है ना, पार्किंसंस डिजीज में क्या होता है, इम्बैलेंस हो जाता है डोपामिन और एसिटाइलकोलिन का, है ना। तो ऐसी ड्रग दोगे जो डोपामिन के लेवल को बढ़ाएगी, है ना, और एक इसमें सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक दिए जाते हैं। तो मैंने आपको एंटीकोलिनर्जिक की क्लासिफिकेशन में बताया था एंटी पार्किंसंस ड्रग तीन बताए थे, बीपीटी के नाम से याद हो तो आपको ना, बाइपेरिडन, प्रोसाइक्लिडिन और ट्राईहेक्सीफेनिडाइल या बेंजहेक्सोल बताया था। ये तीनों ऐसे एंटीकोलिनर्जिक है जिनको पार्किंसंस डिजीज में यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पर यूज़ करोगे अब इनको, है ना। एंटी पार्किंसंस का क्लासिफिकेशन में एक तो पढ़ते हो drug affecting brain dopaminergic system, एक पढ़ोगे drug affecting brain cholinergic system, है ना। तो drug affecting brain dopaminergic system जो है इसमें डोपामिन प्रिकर्सर में लिवोडोपा आता है, है ना। तो डोपामिन प्रिकर्सर में क्या आता है, लिवोडोपा आता है। पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर में क्या आता है, कार्बिडोपा एंड बेंसिराजाइड आता है। डोपामिनर्जिक एगोनिस्ट में ब्रोमोक्रिप्टिन, रोपिनिरोल, प्रामिपिक्सोल आता है। माओ बी इनहिबिटर में सिलेजिलिन आता है। और माओ ए इनहिबिटर कहाँ पढ़ोगे, माओ ए रीमा के नाम से मैं अभी आपको आगे पढ़ाऊंगी। एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग है ना, उसमें reversible inhibitor of MAO A moclobemide and chlorgyline आएगा, अभी आगे आएगा एंटी डिप्रेसेंट्स के क्लासिफिकेशन में ना। तो माओ बी में आपका सिलेजिलिन, माओ बी इनहिबिटर में सिलेजिलिन। कॉम्ट इनहिबिटर मतलब कि catechol O methyl transferase inhibitor में एंटाकैपोन, टोलकैपोन, डोपामिन फैसिलिटेटर में अमेंटाडिन। अब ऐसे क्वेश्चन आता है कौन सी ऐसी ड्रग है जो एंटीवायरल है और उसको पार्किंसंस डिजीज में यूज़ करते हो, भाई अमेंटाडिन आपका एंटीवायरल होता है और पार्किंसंस डिजीज में डोपामिन फैसिलिटेटर के रूप में यूज़ किया जाता है, ये डोपामिन फैसिलिटेटर होता है अमेंटाडिन, ठीक है। ये हो गई drug affecting brain dopaminergic system. अब है drug affecting brain cholinergic system, है ना, क्योंकि मैंने आपको बताया सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स यूज करते हो पार्किंसन डिजीज में। बीपीटी से तीन ड्रग बताई, बाइपेरिडन, प्रोसाइक्लिडिन, ट्राईहेक्सीफेनिडाइल, बेंजहेक्सोल। एंटीहिस्टामिनिक में ऑर्फिनाड्रिन, प्रोमिथाजिन आता है, है ना। अब आपका क्लासिफिकेशन है किसका, एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग का, है ना, जो डिप्रेशन में यूज करी जाएंगी एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग जो है। तो इसमें देखो एक तो रीमा के नाम से अभी मैंने आपको बताया था, RIMA reversible inhibitor of MAO A, moclobemide, chlorgyline दो ड्रग आती है। फिर आपके T C S tricyclic anti depressants आते हैं। ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स में हमारे दो टाइप की आती है, एक तो N N five S T reuptake inhibitor आता है, एक predominantly N A reuptake inhibitor, है ना। N N five S T noradrenaline and five hydroxytryptamine मतलब सीरोटोनिन का रीअपटेक को इनिबिट कराएंगे। कौन कौन सी drug, imipramine, amitriptyline, imipramine, trimipramine, clomipramine, तीन तो ये हो गई, imipramine, trimipramine, clomipramine, amitriptyline, doxepin और डोथिपिन आएगा। तो ये सारे ड्रग है N N five S T reuptake inhibitor. एक होता है प्रीडोमिनेंटली एन रीअपटेक इनहिबिटर, उसमें क्या आएगा, इमिप्रामिन का एक्टिव मेटाबोलाइट आ जाएगा डेसीप्रामिन, एमिट्रिप्टाइलिन का एक्टिव मेटाबोलाइट आ जाएगा नोट्रिप्टाइलिन, दो ड्रग तो ये हो गई, बाकी एमोक्सापिन और रिबॉक्सिटिन आती हैं, ठीक है। तो ये चार ड्रग है जो प्रीडोमिनेंटली एन रीअपटेक इनहिबिटर में आएंगी। फिर आपके एस एस आर आईज आते हैं, सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर, है ना, S S R I selective serotonin reuptake inhibitor आते हैं, है ना, एस एस आर आई, है ना। तो ये इसमें कौन कौन सी आती हैं? Fluoxetine, fluvoxamine, sertraline, citalopram, escitalopram, paroxetine. These are S S R I selective serotonin reuptake inhibitors. Atypical anti depressants आते हैं, कौन कौन से? Trazodone, mianserin, mirtazapine, venlafaxine, duloxetine, tianeptine, amineptine, bupropion, है ना। Trazodone, mianserin, mirtazapine, venlafaxine, duloxetine, tianeptine, amineptine, bupropion आएगा। तो ये सारे हमारे क्या है, एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स होते हैं, है ना। चलो भाई, ये होगी डिप्रेशन वाली ड्रग। अब है एंटीसाइकोटिक ड्रग का क्लासिफिकेशन, जो साइकोसिस में यूज़ करोगे ना, तो इनको एंटीसाइकोटिक ड्रग को ना न्यूरोलेप्टिक्स भी कहा जाता है। क्या कहते हो इनको? न्यूरोलेप्टिक्स भी कहते हो, न्यूरोलेप्टिक्स, है ना। तो इसमें फिनोथायाजीन्स आते हैं, phenothiazines with aliphatic side chain, phenothiazines with pipra piperidine side chain and phenothiazines with piperazine side chain. तो phenothiazines with aliphatic side chain वाले में क्लोरप्रोमाजीन, ट्राइफ्लूप्रोमाजीन आएगा। Phenothiazine with piperidine side chain जो है thioridazine, mesoridazine. Phenothiazine with piperazine side chain वाले में ट्राइफ्लूपिराजीन, फ्लूफिनाजीन आता है। फिर थायोजेंथीन्स में फ्लूपेंथिक्सोल, थायोथिक्सीन्स आता है। बिटायरोफिनोन में हेलोपेरिडोल, है ना, ट्राइफ्लूपेरिडोल, पेनफ्लूरिडोल, ये बिटायरोफिनोन डेरिवेटिव है। अदर हेटेरोसाइक्लिक में पीमोजाइड, लोक्सापिन आता है। एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स कौन कौन से हैं? क्लोजापिन, ओलेंजापिन, क्विटियापिन। तो clozapine, olanzapine, quetiapine, ziprasidone, aripiprazole and risperidone. Clozapine, olanzapine, quetiapine, ziprasidone, aripiprazole and risperidone, ये आपके एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स होते हैं, है ना। ये हो गया एंटीसाइकोटिक। अभी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग जो एपिलेप्सी में यूज़ करोगे ना, एंटी कन्वल्सेंट ड्रग भी इनको कहते हो, एंटी एपिलेप्टिक भी इनको कहते हो ना, एपिलेप्सी के ट्रीटमेंट में जो यूज़ करी जाती है, कन्वल्शंस के ट्रीटमेंट में, है ना। तो इसमें बार्बिचुरेट्स में फिनोबार्बिटोन आता है, डीऑक्सी बार्बिचुरेट्स, है ना, डीऑक्सी बार्बिचुरेट है ये पिरिमिडोन, जो बॉडी में जाके फिनोबार्बिटोन में ही कन्वर्ट होता है पिरिमिडोन, ओके। फिर आपका हाइडेंटोइन डेरिवेटिव में फेनिटोइन आता है, फोस्फेनिटोइन आता है, हाइडेंटोइन होते हैं ये। इमिनोस्टिल्बिन्स में कार्बामाजिपिन आता है, ऑक्सकार्बाजिपिन आता है। सक्सिनिमाइड में इथोसक्सीमाइड आएगा। एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव में वाल्प्रोइक एसिड, सोडियम वाल्प्रोएट और डाईवाल्प्रोएक्स आता है। बेंजोडायाजिपिन्स में क्लोनाजिपाम, डायजिपाम, लोराजिपाम, क्लो क्लोबाजाम आता है। फिनाइल ट्रायाजीन्स में लैमोट्रिगिन आता है। Cyclic GABA analogue is gabapentin. Newer drugs कौन कौन सी हैं? विगाबेट्रिन, टियागेबिन, टोपिरामेट, जोनिसमाइड, लिवटिरासिटाम, ये न्यूअर ड्रग्स होती है एपिलेप्सी में जो यूज़ होती है, ओके। तो ये हमारा एंटी एपिलेप्टिक ड्रग क्लासिफिकेशन हो गया। तो हम पढ़ रहे हैं drug acting on central nervous system. तो इसमें आप ओपियोड एनाल्जेसिक और आते हैं, जिसमें आपका नेचुरल ओपियम एल्कलॉइड में मॉर्फिन, कोडीन आ जाएगा। सेमी सिंथेटिक ओपिएट्स में डायस्टाइल मॉर्फिन जो हीरोइन होता है, फोलकोडीन आता है, है ना, फोलकोडीन है ये, फोलकोडीन, ओके।
सिंथेटिक ओपियोइड्स में पैथिडिन जिसे मीपैरिडिन भी कहते हो, फेंटेनाइल फेंटेनाइल, मिथाडोन, डेक्स्ट्रोप्रोपोक्सीफिन एंड ट्रामाडोल आता है, है ना। तो ये ओपियोइड ड्रग हो गई। तो ये हमारा सीएनएस की ड्रग का क्लासिफिकेशन कंप्लीट हो गया। अब आपका कार्डियोवास्कुलर सिस्टम वाले ड्रग का क्लासिफिकेशन पढ़ो, है ना। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम जो आपके हार्ट पे काम करेंगे ड्रग्स, है ना, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम वाले ड्रग का पढ़ो क्लासिफिकेशन। इसमें पहले तो आपका क्लासिफिकेशन एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स का, एंटी हाइपरटेंसिव जो हाइपरटेंशन के ट्रीटमेंट में यूज़ करोगे, है ना। तो इसमें एसी इनहिबिटर्स आते हैं, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स आते हैं। तो ये क्या करेंगे, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम जो होता है उसको इनहिबिट कराएंगे। एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम क्या कराता है, हमारा एंजियोटेंसिन वन जो होता है उससे हमारा एंजियोटेंसिन टू बनाता है, है ना। तो यहाँ पर एसीई एंजाइम है, तो इस एंजाइम को इनहिबिट करा दोगे जिससे एंजियोटेंसिन वन से एंजियोटेंसिन टू नहीं बनता, है ना। एंजियोटेंसिन टू आपका वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन कराता है, तो फिर वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन भी नहीं होगा, हमारा बीपी नहीं बढ़ेगा, है ना। तो देखो भाई, ACE inhibitors inhibit the activity of angiotensin converting enzyme and enzyme responsible for conversion of angiotensin one into angiotensin two, a potent vasoconstrictor, है ना। तो इसमें प्रिल वाली ड्रग याद रखो, एसी इनहिबिटर में प्रिल वाली ड्रग आती है, like captopril, enalapril, fosinopril, lisinopril, perindopril, ramipril, ये प्रिल वाले एसी इनहिबिटर्स होते हैं, है ना। फिर भाई हमारे एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स आते हैं, ए आर बीज जिन्हें कहते हो, work by antagonizing the activation of angiotensin receptor जो है उनका एक्टिवेशन को एंटागोनाइज करेंगे। इसमें सार्टन्स वाली ड्रग आती हैं, candesartan, irbesartan, losartan, telmisartan, valsartan, sartans आते हैं इसमें। फिर डायूरेटिक्स भी यूज़ किए जाते हैं, help the kidney eliminate excess salt and water from the body tissues and fluid, ना। तो ये डायूरेटिक्स भी यूज़ होते हैं, फ्यूरोसिमाइड जो लूप डायूरेटिक में आता है, है ना। थायजाइड डायूरेटिक्स यूज होते हैं, इसमें पोटाशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक्स यूज होते हैं। तो लूप डायूरेटिक्स में फ्यूरोसिमाइड आ गया हमारा, थायजाइड डायूरेटिक्स में हमारा हाइड्रोक्लोरथायाजाइड आता है, इंडापामाइड, क्लोरथैलिडोन। पोटाशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक्स में अमाइलोराइड, स्पाइरोनोलैक्टोन आता है। स्पाइरोनोलैक्टोन जो स्टीरोइडल होता है, पोटाशियम स्पेयरिंग होता है, एल्डोस्टेरोन का एंटागनिस्ट होता है, इसका मेटाबोलाइट कैनरिनोन होता है, है ना। तो ये सारी बातें आपने पढ़ी हुई है, तो पोटाशियम स्पेयरिंग में ये सारे आ जाएंगे। फिर कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स भी यूज़ होते हैं, block the entry of calcium into muscle cells in artery walls, है ना। तो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स में फिनाइल अल्काइल अमीन डेरिवेटिव में विरापामिल आता है, डाईहाइड्रोपायरिडीन डेरिवेटिव होती है ना, जो वन फोर डाईहाइड्रोपायरिडीन डेरिवेटिव में निफेडिपिन, एम्लोडिपिन, फेलोडिपिन, निकार्डिपिन, डिपिन वाली ड्रग आती हैं। बेंजोथायाजिपिन में डिल्टियाजेम आता है। ये क्लासिफिके मतलब कि कैल्शियम चैनल ब्लॉकर जो एंटी हाइपरटेंसिव होती है ना, तो इनका ना ये पूछते हैं कि भाई डाई मतलब कि निफेडिपिन में कौन सा रिंग है, है ना। विरापामिल को कौन सी क्लास है तो याद रखना, verapamil phenyl alkyl amine derivative है। और डाईहाइड्रोपायरिडीन में निफेडिपिन, एम्लोडिपिन, फेलोडिपिन, निकार्डिपिन, बेंजोथायाजिपिन में डिल्टियाज़ेम, ठीक है। फिर आपके बीटा ब्लॉकर्स भी आते हैं, इसमें बीटा प्लस अल्फा ब्लॉकर भी आते हैं और अल्फा ब्लॉकर भी आते हैं। बीटा एड्रीनर्जिक ब्लॉकर में प्रोप्रानोलोल यूज होता है, मीटोप्रोलोल और एटिनोलोल। बीटा प्लस अल्फा को ब्लॉक कराएंगे लैबिटालोल और कार्वेडिलोल, वो भी इसमें यूज़ होते हैं। अल्फा ब्लॉकर्स भी यूज़ होते हैं भाई, प्राजोसिन, टीराजोसिन, डॉक्साजोसिन तो selective alpha one blocker use हो रहे हैं, बाकी फेंटोलामिन और फिनोक्सी बेंजामिन भी यूज़ होते हैं, क्या। और फिर आपके सेंट्रल सिम्पैथोलिटिक्स में क्लोनिडीन और मिथाइल डोपा आता है। वैसोडाइलेटर्स जो होते हैं उसमें आपके आर्टरी, आर्टीरियल मतलब कि जो आर्टरीज को डायलेट कराएंगे, एक आपके आर्टरी प्लस वेन दोनों को डायलेट कराते हैं। आर्टीरियोलर में आपको एमडीएच से मैं आपको बताती हूँ, मिनॉक्सीडिल आता है, डायजोक्साइड आता है, हाइड्रालाजीन आता है। आर्टरी प्लस वेन दोनों को डायलेट कराएंगे, सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड आ जाएगा, है ना। फिर आपकी ये तो हो गई आपके एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग। अभी ऐसी ड्रग है जो कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में यूज होंगी, है ना। तो हार्ट ही फेल हो गया, कंजस्टिव हार्ट फेलियर, है ना। तो left ventricle is unable to pump, left ventricle जो है ब्लड को पंप ही नहीं कर पा रहा, है ना, कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं हो पा रहा। देखिए heart is unable to pump sufficient blood to fulfil the demand of the human body during rest और एक्सरसाइज, है ना। तो यह कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में होता है। कौन कौन सी ड्रग यूज़ करते हो? Drug use to treat C H F कौन कौन सी होती है? एक तो आइनोट्रॉपिक्स होती है भाई, कॉन्ट्रैक्शन, फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ा दो, आइनोट्रॉपिक ड्रग दे दो तुम, भाई हार्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पा रहा ना, कॉन्ट्रैक्टिल कॉन्ट्रैक्टिलिटी को एनहांस करा दो, आपको आइनोट्रॉपिक्स दे दो, फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को एनहांस करा दो, है ना। तो बीटा एड्रेनर्जिक्स में डोब्यूटामिन, डोपामिन देते हैं, कार्डिक ग्लाइकोसाइड्स, डिजॉक्सिन, डिजिटॉक्सिन। तो आपके कार्डिक ग्लाइकोसाइड्स तो क्या कराते हैं? फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को इंक्रीज कराते हैं, बाकी हार्ट रेट को कम कराएंगे ये, बट फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जो पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक इफेक्ट होता है इनका, क्या होता है? पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक इफेक्ट होता है कार्डिक ग्लाइकोसाइड, डिजॉक्सिन, डिजिटॉक्सिन, है ना, डिजिटालिस से ऑब्टेन होते हैं। फॉस्फोडाइस्टर इनहिबिटर में एमरिनोन, मिलरिनोन आता है, है ना। फिर डायरेटिक्स भी यूज़ होते हैं, है ना, फ्यूरोसेमाइड, थायजाइड्स, वैसोडाइलेटर्स भी यूज़ होते हैं इसमें सी एच एफ में। एसी इनहिबिटर्स होते हैं और एंजियोटेंसिन एंटागनिस्ट होते हैं, एंजियोटेंसिन एंटागनिस्ट, है ना, angiotensin receptor antagonist, AT one antagonist, hydralazine, nitrate, nitroprusside, CCB मतलब calcium channel blockers as a vasodilators use किए जाते हैं ये किसमें? हमारे कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में। बीटा ब्लॉकर भी मिटोप्रोलोल, बिसोप्रोलोल, सैली कार्बिडिलोल यूज़ होगा, ठीक है। तो ये होगी सी एच एफ वाली ड्रग। अब है एंटी एंजिनल ड्रग। एंजिना में एंजिना पेक्टोरिस जो होता है ना, उसके ट्रीटमेंट में जैसे आप पढ़ते हो ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट पढ़ते हो, सबलिंगुअली देते हो एंजिना के पेशेंट्स में, है ना। तो भाई एंजिना पेक्टोरिस में देखो एक तो नाइट्रेट देते हो, नाइट्रेट में शॉर्ट एक्टिंग होते हैं जिसमें ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट आता है, जी टी एन, है ना। तो सबलिंगुअली टंग के नीचे गोली रखी जाती है ना इसकी वो जीटीएन की, है ना, नाइट्रोग्लिसरीन, आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट सबलिंगुअली। तो भाई ये तो आपके शॉर्ट एक्टिंग है जो सबलिंगुअल रूट से देते हैं, ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट और आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट। फिर आपका ना आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट ना लॉन्ग एक्टिंग में भी आता है, सबलिंगुअली तो शॉर्ट एक्टिंग है, बाकी लॉन्ग एक्टिंग में भी आता है। आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट, आइसोसॉर्बाइड मोनोनाइट्रेट आता है, इरिथ्रिटाइल, इरिथ्रिटाइल टेट्रानाइट्रेट आता है, पेंटा इरिथ्रिटोल टेट्रानाइट्रेट। ये आपके लॉन्ग एक्टिंग ड्रग्स में आती है, नाइट्रेट्स में जो आते हैं, एंजिना में जो यूज़ कर रहे हो। ओके, बहुत बढ़िया। अब आपके बीटा ब्लॉकर्स भी आते हैं इसमें, atenolol, metoprolol, propranolol. Calcium channel blockers भी एंजिना में यूज़ होते हैं। फिनाइल अल्काइलामीन डेरिवेटिव में विरापामिल आता है, और हमने देखा था डाईहाइड्रोपायरिडीन में nifedipine, amlodipine, felodipine, nicardipine, benzothiazepines में डिल्टियाज़ेम देखा था। ये हमारे एंटी हाइपरटेंसिव थे ना, ये एंजिना में भी यूज़ हो रहे हैं। पोटाशियम चैनल ओपनर यूज़ होता है निकोरेंडिल, है ना। और अदर ड्रग में डाइपिराम डाइपिरिडामोल है, ट्राईमेटाजिडिन है, रेनोलाजिन, रेनोलाजिन और ऑक्सीफिन ऑक्सीफेड्रिन, है ना। ये ड्रग अदर्स ड्रग में आते हैं जो एंजिना में यूज़ होती है, ठीक है। तो ये आपकी एंजिना वाली, एंजिना पेक्टोरिस में कौन कौन सी ड्रग यूज होती है वो हो गई। अब आपके एंटी अरिथमिक ड्रग, भाई अरिथमिया हो रहा है ना, तो irregularity of the cardiac rhythm है ना, तो उसको ट्रीट करने के लिए एंटी अरिथमिक ड्रग दोगे। ओके, तो इसमें चार क्लास होती है। क्लास वन होते हैं agents, class two, class three, class four. Class one में सोडियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं, क्लास टू में बीटा ब्लॉकर्स आते हैं, क्लास थ्री में पोटाशियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं, क्लास फोर में कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं। तो क्लास वन ड्रग में क्या है, सोडियम चैनल ब्लॉकर। कह रहे class one anti arrhythmic agents interfere with the sodium channel. Class one agents को मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग एजेंट्स भी कहते हो। क्लास वन में class one A, class one B, class one C, तीन में डिवाइड करते हो। क्लास वन ए में क्यूपीडी तीन ड्रग मैं आपको बताती हूँ, quinidine, procainamide, disopyramide. Quinidine, procainamide, disopyramide. Class one A quinidine तो आपका पता ही है आपको, सिंकोना जो आपका क्विनोलिन अल्कलॉइड होता है, पढ़ते हो ना आपके अल्कलॉइड की जो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी है, भाई इंडोल अल्कलॉइड है आपके, तो उसमें आपका क्विनोलिन अल्कलॉइड में क्यू सी सी दो ड्रग बताते हुए, तो उसमें सिंकोना जो है ना, सिंकोना से आपका क्विनीन, क्विनिडीन ऑब्टेन होता है। तो क्विनिडीन जो है क्लास वन ए में आता है, है ना। तो ये आपका है एंटी अरिथमिक होता है, क्लास वन ए में आता है क्विनिडिन, क्विनिडिन। और प्रोकेन जो होता है आपका, प्रोकेन आपने लोकल एनेस्थेटिक में प्रोकेन पढ़ा था, उसी का अमाइड डेरिवेटिव है प्रोकेन अमाइड, जो क्लास वन ए में आ रहा है। बाकी डायसोपायरामाइड आता है। क्लास वन बी में लिडोकेन आएगा, क्लास वन बी में क्या लिडोकेन आता है, मैक्सिलिटीन आता है, टोकेनाइड आता है, फेनिटोइन आता है, है ना। क्लास वन सी में एनकेनाइड, फ्लिकेनाइड, मोरिसिजिन, प्रोपाफिनोन आता है। क्लास टू एजेंट्स है ना, बीटा ब्लॉकर है ना, these agents are conventional beta blocker, they act by blocking the effect of catecholamine at the beta one adrenergic receptor, thereby decreasing sympathetic activity on the heart.
प्रोप्रानोलोल आता है, एस्मोलोल, सोटालोल आता है। कह रहे these agents are particularly useful होते हैं in treatment of supraventricular tachycardia में यूज करते हैं। They decrease conduction through the AV node, है ना। क्लास थ्री में पोटाशियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं। ये क्या करेंगे, प्रिडोमिनेंटली ब्लॉक करते हैं पोटाशियम चैनल को, दे बाय प्रोलोंग करा देंगे, रिपोलराइजेशन को प्रोलोंग कराएंगे, है ना। क्लास थ्री में ए एबिड से याद रखते हो, amiodarone, bretylium, dofetilide, ibutilide, amiodarone, bretylium, dofetilide, ibutilide आता है क्लास थ्री की ड्रग। क्लास फोर में कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स में दो याद रखने हैं आपने, verapamil, diltiazem. Class four agents क्या है, are slow calcium channel blockers होते हैं। दो ड्रग आती है इसमें, वेरापामिल एंड डिल्टियाजेम, ठीक है। एंटी अरिथमिक ड्रग हो गई। तो भाई ये हमारा कार्डियोवास्कुलर सिस्टम वाले ड्रग के क्लासिफिकेशन हो गया। अभी आपकी जो डायूरेटिक्स जो आते हैं, drug acting on the kidney, है ना, उसमें आप डायूरेटिक्स पढ़ते हो तो डायूरेटिक्स के बारे में पढ़ो। भाई डायूरेटिक क्या कराएंगे, डायूरेसिस कराएंगे, है ना। These drug are promoting loss of sodium and water in the urine, है ना। तो इसमें क्लासिफिकेशन पढ़ो भाई, लूप डायूरेटिक्स होते हैं, थायजाइड्स होते हैं इसमें, आ, है ना। Loop diuretics, high efficacy diuretics भी बोलते हैं इनको, हाई एफिकेसी डायूरेटिक्स भी कहते हैं लूप डायूरेटिक्स को, है ना। ये क्या कराते हैं, इनिबिट कराते हैं सोडियम पोटाशियम टू क्लोराइड को ट्रांसपोर्टर को इनिबिट कराएंगे। फ्यूरोसेमाइड आएगा इसमें, ब्यूमिटेनाइड आएगा, टोरासिमाइड, पायरिटेनाइड, इथाक्राइनिक एसिड, ये सारे लूप डायूरेटिक है। हाई एफिशिएंसी डायूरेटिक भी कहते हो, और ठीक है, तो लूप डायूरेटिक। तो इसमें आपकी क्या कराती है, sodium potassium two chloride को ट्रांसपोर्टर को इनिबिट करा रहे हैं। कौन कौन सी ड्रग है, फ्यूरोसिमाइड, ब्यूमिटेनाइड, पायरिटेनाइड, टोरासिमाइड और इथाक्राइनिक एसिड आता है। ये सारी ड्रग आती है आपके लूप डायूरेटिक्स में, है ना। और थायजाइड्स देखो, थायजाइड्स थायजाइड्स इनिबिट कराते हैं सोडियम क्लोराइड सिम्पोर्ट को इनिबिट कराते हैं। इसमें chlorothiazide, flumethiazide, hydroflumethiazide, benzthiazide, hydrochlorothiazide, clopamide, bendroflumethiazide. Thiazide like diuretics में chlorthalidone, indapamide, metolazone, xipamide. Carbonic anhydrase inhibitor में एसिटाजोलामाइड, इथोक्साजोलामाइड आते हैं। पोटाशियम स्पैरिंग डायूरेटिक्स एल्डोस्टेरोन के एंटागनिस्ट होते हैं। इसमें एक तो एक होता है inhibitor of renal epithelial sodium channel. Potassium sparing में दो कैटेगरी है, एक तो एल्डोस्टेरोन एंटागनिस्ट है जिसमें स्पायरोनोलैक्टोन आता है, दूसरे हैं inhibitor of renal epithelial sodium channel, उसमें आपके ड्रग है एमाइलोराइड और ट्राइमट्रीन, ठीक है। ये पोटाशियम स्पैरिंग डायूरेटिक्स हो गए। ऑस्मोटिक डायूरेटिक में मैनिटोल आता है, आइसोसोरबाइड आता है, यूरिया ग्लिसरॉल आता है। ये आपके ऑस्मोटिक डायूरेटिक हो गए, है ना। तो ये हो गए हमारे डायूरेटिक्स। अभी जो ब्लड वाली ड्रग के ऊपर आ जाओ तो उसमें आपके जो एक तो आ, ये आयरन की जो प्रेपरेशंस होती है ना, इसके ऊपर भी कई बार बनता है क्वेश्चन, कौन सी ओरल प्रेपरेशंस है, कौन सी आपकी इंट्रावीनस वाली प्रेपरेशंस है। तो ओरल प्रेपरेशंस जो आयरन की है उसमें ferrous sulphate, ferrous gluconate, ferrous fumarate. और जो पेरेंटल प्रेपरेशंस होती है आयरन की, उसमें आयरन डेक्सट्रान आता है, iron sorbitol citric acid complex आता है, है ना। और लिखा हुआ एंटीडोट आयरन की पॉइजनिंग में पता है आपको डिफेरियोक्सामिन आता है, है ना, डेसफेरियोक्सामिन आता है आयरन की पॉइजनिंग में एंटीडोट जो होता है। चलो भाई ये तो पता ही है, है ना। चलो ठीक है, अभी आपके एंटीकोएगुलेंट, अब आप ब्लड वाली ड्रग पढ़ रहे हो ना, आपने आयरन की प्रेपरेशन देख ली, कौन सी ओरल है कौन सी पेरेंटल है। अभी एंटीकोएगुलेंट देखो, एंटीकोएगुलेंट जो क्या कराएंगे, एंटीकोएगुलेंट मतलब कि कोएगुलेशन को अपोज करेंगे, कोएगुलेट ब्लड का क्लोट नहीं बनने देंगे, ये एंटीकोएगुलेंट है ना। तो use to reduce the coagulability और ऑफ ब्लड, ब्लड की कोएगुलिटी को, मतलब कि ब्लड कोएगुलेट क्लोट नहीं बन पाएगा, है ना। तो इसमें पेरेंटल ओरल आते हैं, है ना। पेरेंटल एंटीकोएगुलेंट में हिपैरिन, मोस्ट कॉमन हिपैरिन। देखिए हिपैरिन हमारे ब्लड में प्रेजेंट होता है, नेचुरली प्रेजेंट होता है, तभी तो ब्लड जो बॉडी के अंदर ब्लड है वो क्लोट ही नहीं बन पाता, क्योंकि हिपैरिन एंटीकोएगुलेंट प्रेजेंट होता है, है ना। हिपैरिन है, लो मॉलिकुलर वेट हिपैरिन है, हेपेरिनॉइड्स में हिपैरिन सल्फेट आता है, डानापेरोइड्स में लैपिरिडीन और एनक्रोड, ये सारे ड्रग आपके पेरेंटल एंटीकोएगुलेंट्स होते हैं। फिर आपके ओरल एंटीकोएगुलेंट्स में वॉरफेरिन इंपॉर्टेंट होता है, जो कोमैरिन डेरिवेटिव होता है वॉरफेरिन। बिस हाइड्रोक्सी कोमैरिन में डाइक्यूमेरोल आता है, वॉरफेरिन, वॉरफेरिन जो है फोर हाइड्रोक्सी कोमैरिन होता है, कोमैरिन डेरिवेटिव है वॉरफेरिन, बहुत इंपॉर्टेंट है, ओरल एंटीकोएगुलेंट में आता है। एसिनोकोमेरोल में नी, एसिनोकोमेरोल जिसे निक्यूमेलोन भी कहते हैं, इथाइल बिस्कोमेसिटेट आता है। इंडेन डायोन डेरिवेटिव में फेनिन डायोन एंड एनिसिन डायोन भी आता है, है ना। वॉरफेरिन के बारे में लिखा हुआ भाई, कोमैरिन डेरिवेटिव होता है, इसका मैकेनिज्म भी पढ़ लो भाई, लिखा हुआ है, इनहिबिट कराता है विटामिन के इपोक्सीडेज, इपोक्साइड रिडक्टेज को, है ना, विटामिन के इपोक्साइड रिडक्टेज को इनहिबिट कराएगा। और वॉरफेरिन तो हमें पता है टेराटोजेनिक तो होता है, हाइपोप्लासिया ऑफ द नोज करा देता है, एंटीडोट इसका विटामिन के होता है। ये वॉरफेरिन की एक दो बातें इसमें लिखी हुई थी, पढ़ लिया हमने, है ना। वॉरफेरिन क्लियर हो गया हमारा, ओरल एंटीकोएगुलेंट में आता है, कोमैरिन डेरिवेटिव है, फोर हाइड्रोक्सी कोमैरिन होता है। एक आपके लो मॉलिकुलर वेट हिपैरिन भी होते हैं, जिसमें पैरिन वाली ड्रग आती है, पैरिन वाली, है ना, हिपैरिन पैरिन, तो लो मॉलिकुलर वेट हिपैरिन में पैरिन, इनोक्सापैरिन, रेविपैरिन, नाइड्रोपैरिन, डेल्टीपैरिन, पैमपैरिन, एडिपैरिन और फोंडापैरिनक्स आता है। ये लो मॉलिकुलर वेट हिपैरिन्स हैं। फिर थ्रोम्बोलिटिक एजेंट्स, थ्रोम्बोलिटिक नाम से पता करो, थ्रोम्बस को लाइट तोड़ रहे हैं मतलब कि, है ना, जो क्लोट बन गया ना उसको तोड़ेंगे, ये लाइसिस कराएंगे। प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर कहते हैं इनको, क्या कहते हैं थ्रोम्बोलिटिक्स को, प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर्स दैट कन्वर्ट कराते हैं जाइमोजन मतलब कि इनएक्टिव है ना, तो एंजाइम में पढ़ते हो जाइमोजन जो इनएक्टिव फॉर्म होती है वो जाइमोजन होती है, तो जाइमोजन प्लाज्मिनोजन को एक्टिव प्लाज्मिन में कन्वर्ट कराएंगे, जो प्लाज्मिन फिर क्या करेगा, फिब्रिन को डिग्रेड कराएगा, है ना, तो इससे क्लोट ब्रेक हो जाएगा, क्लोट टूट जाएगा। स्ट्रेप्टोकाइनेज, यूरोकाइनेज, एल्टीप्लेज, एनेस्ट्रीप्लेज थ्रोम्बोलिटिक्स में आते हैं भाई, ध्यान से पढ़ लो थ्रोम्बोलिटिक्स में कौन कौन सी ड्रग आ रही है, स्ट्रेप्टोकाइनेज, यूरोकाइनेज, एल्टीप्लेज, एनेस्ट्रीप्लेज।
प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर होते हैं। क्या होते हैं? प्लाज्मिनोजन को एक्टिवेट कराते हैं। जो जाइमोजन प्लाज्मिनोजन होता है उसको एक्टिव प्लाज्मिन में कन्वर्ट कराएंगे। प्लाज्मिन फर्दर क्या कराएगा? डिग्रेड कराएगा फिब्रिन को। Streptokinase, urokinase, alteplase and streptase drug आती है। थ्रोम्बोलिटिक्स या इनको फिब्रिनोलिटिक्स भी कहते हो। क्या कहते हो? फिब्रिनोलिटिक्स भी कहते हो, है ना। तो थ्रोम्बोलिटिक्स हो गए, प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर। अभी एंटी फिब्रिनोलिटिक्स, जो थ्रोम्बोलिटिक्स पढ़ी आपने, फिब्रिनोलिटिक्स पढ़ी, उसके अपोजिट है एंटी फिब्रिनोलिटिक्स, है ना। ये क्या करेंगे? इनिबिट कराएंगे प्लाज्मिनोजन के एक्टिवेशन को इनिबिट कराते हैं, dissolution of the clot, clot के डिसोल्यूशन को इनिबिट कराते हैं। तो एप्सिलॉन अमीनो कैप्रोइक एसिड आता है, ट्रानिक्सामिक एसिड, एप्रोटिनिन आता है। ये एंटी फिब्रिनोलिटिक है। एग्जाम्पल पढ़ लो भाई, example epsilon amino caproic acid, tranexamic acid और एप्रोटिनिन आता है, एंटी फिब्रिनोलिटिक्स हो गए। अभी एंटी प्लेटलेट ड्रग पढ़ लो भाई, एस्प्रिन तो पढ़ी हुई होगी आपने, एंटी प्लेटलेट में आती है। एंटी प्लेटलेट ड्रग में एस्प्रिन, क्लोपिडोग्रल, डाइपिरिडामोल आता है, टिक्लोपिडिन आता है, जीपी सेकंड में थर्ड एंटागनिस्ट में एब्सिक्सीमैब, एप्टीफिबाटाइड और टिरोफिबैन आता है। ये एंटी प्लेटलेट ड्रग होती है, है ना, ठीक है। तो aspirin, clopidogrel, dipyridamole, ticlopidine, GP second में थर्ड एंटागनिस्ट में एब्सिक्सीमैब, एप्टीफिबाटाइड और टिरोफिबैन, ठीक है। फिर आपकी होते हैं क्लासिफिकेशन किसका? एंटी हाइपर लिपिडेमिक ड्रग, मतलब कि लिपिड्स का लेवल ज़्यादा है, हाइपर लिपिडेमिया जो हो रखा है उसको ट्रीट करेंगे, है ना। इनको हाइपोलिपिडेमिक भी कहते हो, क्या बोलते हो? हाइपोलिपिडेमिक भी कहा जाता है इनको। एंटी हाइपरलिपिडेमिक कहते हो या हाइपोलिपिडेमिक, एक ही बात है। तो क्लासिफिकेशन देखो, मेन तो स्टैटिन्स आते हैं एक तो इसमें H M G co reductase inhibitors में स्टैटिन्स आती है। फर्स्ट क्लास क्या है? Statins. H M G co reductase inhibitor होते हैं। तो देखिए नाम में ही क्लासिफिकेशन मतलब कि मैकेनिज्म छुपा है। अब भाई स्टैटिन का काम क्या है? ये मैकेनिज्म ही तो है इसका कि क्या करा रहा है, H M G co reductase enzyme को इनहिबिट कराते हैं। H M G को रिडक्टेज जो होता है ये आपका कोलेस्ट्रॉल की जो बायोसिंथेसिस होती है ना, उसमें रेट लिमिटिंग स्टेप जो होता है उसको कैटलाइज करता है H M G co reductase enzyme. अब रेट लिमिटिंग स्टेप ही नहीं होगा तो कोलेस्ट्रॉल की सिंथेसिस भी नहीं होगी, है ना, ठीक है। तो क्या करेंगे, ये डिक्रीज कराते हैं cholesterol synthesis by inhibition of rate limiting H M G co reductase, है ना। स्टैटिन्स में आते हैं इसमें lovastatin, simvastatin, pravastatin, atorvastatin, rosuvastatin, different different statins आते हैं। बाइल एसिड सिक्वेस्ट्रेंट आते हैं जिसमें कोलेस्टारामिन, कोलेस्टिपोल, कोल्सवेलम भी आता है, कोल्सवेलम ये भी आता है इसमें, है ना। ये बाइल एसिड का एब्जॉर्प्शन कम कराते हैं, bile acid sequestrant. Activate lipoprotein lipase, fibric acid derivative आते हैं, वो करते हैं लिपोप्रोटीन लाइपेज को एक्टिवेट कराते हैं। कौन कौन सी ड्रग है? क्लोफिब्रेट, जेमफिब्रोजिल, बिजाफिब्रेट, फिनोफिब्रेट। अब देखो मैकेनिज्म क्लियर हुआ ना, इसमें इस क्लासिफि-, क्लासिफिकेशन में क्या है, मैकेनिज्म ही दिया हुआ है क्लासिफिकेशन में, है ना। तो ज-, क्लोफिब्रेट जो फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव है, क्लोफिब्रेट, जैमफिब्रोजिल, बिजाफिब्रेट, फिनोफिब्रेट, ये लिपोप्रोटीन लाइपेज को एक्टिवेट कराते हैं। एक ड्रग है इनिबिट कराएगी लिपोलिसिस एंड ट्राइग्लिसराइड के सिंथेसिस को इनिबिट कराते हैं, निकोटिनिक एसिड आता है। अदर ड्रग में आपका क्या आता है, एजिटिमाइब आता है, ग्यूगुलिपिड आता है, और आपका ये बस यही आता है, एजिटिमाइड और ग्यूगुलिपिड, है ना। अब है आपके गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ड्रग्स जो हैं, है ना, drug acting on gastro intestinal जो ड्रग्स है उसका क्लासिफिकेशन देखो। इसमें आते हैं ड्रग फॉर पेप्टिक अल्सर वाले ड्रग का क्लासिफिकेशन आता है। तो इसमें क्या है, एक तो आएगा reduction of gastric acid secretion, एक तो ड्रग आएगी जो गैस्ट्रिक गैस्ट्रिक एसिड जो एच सी एल होता है, एच सी एल के सिक्रेशन को कम कराएगी। उसमें एक तो आपके एच टू एंटी हिस्टामिन जो एच टू ब्लॉकर्स आते हैं, टिडीन वाली मैंने आपको बताई थी एच टू ब्लॉकर्स में, है ना, सिमेटिडीन, रेंटिडीन, फेमोटिडीन, रॉक्साटिडीन। तो एच टू ब्लॉकर्स होते हैं, क्या करेंगे, गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशन को कम करा देते हैं। एक इसमें पीपीआई प्रोटॉन पंप इनहिबिटर होता है, प्राजोल वाली ड्रग आती है, omeprazole, lansoprazole, pantoprazole, rabeprazole, esomeprazole. Anticholinergic भी इसमें यूज किए जाते हैं, कौन से, pirenzepine, specific M one receptor antagonist, propantheline, oxyphenonium, और है प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग मिसोप्रोस्टोल भी यूज किए, गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशन को रिड्यूस करा रही है सारी ड्रग, ठीक है। एच टू ब्लॉकर दिए, पीपीआई प्रोटॉन पंप इनहिबिटर दिए, एंटीकोलिनर्जिक भी आ रहे हैं इसमें, और आपके प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग में मिसोप्रोस्टोल भी आता है, है ना। एक ड्रग अभी तो गैस्ट्रिक एसिड का सिक्रेशन कम कराया, अब ये कह रहे हैं एक ड्रग है जो न्यूट्रलाइज करा दी-, करा देगी, जो आपका एसिड बन गया ना उसको न्यूट्रल, अभी तो एक तो है जो सिक्रेशन को कम कराएगी, एक ड्रग है न्यूट्रलाइज करा देगी गैस्ट्रिक एसिड को, उसमें एंटासिड्स आते हैं। एंटासिड जो एसिड को अपोज करेंगे, मतलब कि वीकली बेस होते हैं, क्या होते हैं ये, वीक बेस होते हैं ये, क्योंकि एसिड को इन्हें अपोज करना, न्यूट्रलाइज कराना, तो बेसिक सब्सटेंस होगा वही तो न्यूट्रलाइज कराएगा, तो वीक बेस होते हैं आपके एंटासिड्स जो होते हैं। इसमें सिस्टमिक एंटासिड्स और नॉन सिस्टमिक एंटासिड्स आते हैं। बस सिस्टमिक एंटासिड्स का बहुत बार क्वेश्चन आया, सोडियम बाइकार्बोनेट और सोडियम सिट्रेट आपके सिस्टमिक एंटासिड है, सोडियम बाइकार्बोनेट और सोडियम सिट्रेट क्या है, सिस्टमिक एंटासिड है। नॉन सिस्टमिक एंटासिड्स में मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड आता है, मैग्नीशियम ट्राइसिलिकेट आता है, मेगाल्ड्रेट आता है, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड जेल और कैल्शियम कार्बोनेट आता है नॉन सिस्टमिक में, ठीक है। तो ये एंटासिड्स हो गए। अब आपके अल्सर प्रोटेक्टिव ड्रग यूज होते हैं sucralfate and colloidal bismuth subcitrate, ये आपके क्या है, अल्सर प्रोटेक्टिव होते हैं। Anti H pylori, anti Helicobacter pylori drug में अमोक्सिसिलिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, मेट्रोनिडाजोल, टिनिडाजोल और टेट्रासाइक्लिन आता है, ठीक है। ये हो गई आपकी पेप्टिक अल्सर वाली ड्रग। अब एंटी एमेटिक ड्रग का क्लासिफिकेशन देख लो भाई। एंटी एमेटिक जो एमेसिस को प्रिवेंट करेगी, वॉमिटिंग, है ना।
इसमें एंटीकोलिनर्जिक आती है जिसमें हायोसिन डाइसाइक्लोमिन आता है, एच वन एंटीहिस्टामिनिक यूज किए जाते हैं, promethazine, diphenhydramine, dimenhydrinate, doxylamine, cyclizine, meclizine, cinnarizine. Neuroleptics जो है ना, एंटीसाइकोटिक्स भी यूज किए जाते हैं, क्लोरप्रोमाजिन, प्रोक्लोरपिराजिन, हेलोपेरिडोल। प्रोकाइनेटिक ड्रग में मीटोक्लोप्रोमाइड आएगा, domperidone, cisapride, mosapride, tegaserod. Five H T three antagonist ondansetron बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ग्रैनिसेट्रोन। एडजुवेंट एंटीएमेटिक में डेक्सामिथासोन, बेंजोडायजेपिन्स, कैनाबिनॉइड्स आता है, है ना। ये आपकी हो गई जो एंटीएमेटिक ड्रग थी। अब है ड्रग यूज इन कॉन्स्टिपेशन में कौन कौन सी ड्रग यूज करी जाती हैं, तो बल्क फॉर्मिंग एजेंट्स होते हैं, उनमें हमारा डाइटरी फाइबर में ब्रैन, साइलियम, इसबगोल, मिथाइल सेलुलोज आएगा। स्टूल सॉफ्टनर्स में डोक्यूसेट्स और लिक्विड पैराफिन आता है, है ना। क्लासिफिकेशन भाई इंपॉर्टेंट है, ये सारा ही इंपॉर्टेंट है। वैसे ये कॉन्स्टिपेशन वाले ड्रग वाला भी बहुत बार आया है। बल्क फॉर्मिंग में आपका डाइटरी फाइबर में bran, psyllium, isabgol, methyl cellulose, stool softener, है ना। तो इसमें docusate, liquid paraffin. Stimulant purgatives में डाइफिनाइल मिथेन्स में phenolphthalein, bisacodyl, sodium picosulfate, anthraquinones जो आपके सना कैस्करा भी इसमें यूज होते हैं। Five S T four agonist में टिगासिरोड, फिक्स्ड ऑयल में कैस्ट्रोइल आता है, स्टिमुलेंट परगेटिव हो गई है। ऑस्मोटिक परगेटिव में हमारा क्या आता है, मैग्नीशियम सोल्ट्स में सल्फेट, मैग्नीशियम सल्फेट आता है, magnesium hydroxide, sodium sulphate, sodium phosphate आ जाएगा, sodium potassium tartrate, रो, रोचेले सोल्ट जो होता है ना हमारा, ये भी आता है, लैक्टुलोज भी आता है ऑस्मोटिक परगेटिव्स में। तो ये तो आपकी कॉन्स्टिपेशन वाली ड्रग हो गई। एक आपकी जो डायरिया में यूज़ होती है एंटी मोटिलिटी ड्रग होती है, लोपिरामाइड, डाइफिनॉक्सिलेट, कोडीन होता है ना, ये एंटी मोटिलिटी ड्रग है। तो अभी जो मैंने आ, कल एक वीडियो डाला था ना, उसमें मैंने थोड़ा सा उसमें मिस्टेक बोल दिया था ना, जो एंटी मोटिलिटी ड्रग दे रखा था, which of the following is not, which of the following is anti motility drug, है ना, तो उसमें लोपिरामाइड, डाइफिनॉक्सिलेट और कोडीन होती है। मैंने उसमें आपको ये सबको बता दिया है ना, मतलब बाकी लिखा ऑप्शन सही हुआ था, उसमें ऑप्शन बी में लिखा हुआ था आपका, है ना, को, कोडीन था उसमें आई थिंक आंसर, है ना, बट वही है ना, मैंने जल्दी जल्दी में आपको ये सब गोल बोल दिया है ना। तो एंटी मोट वैसे मैंने उस क्वेश्चन के ऊपर ही मैंने आपको बताया भी था, एंटी मोटिलिटी ड्रग में तीनों ड्रग लिखी भी हुई है ऐसे के ऐसे, लोपिरामाइड, डाइफिनॉक्सिलेट और कोडीन होता है ना। तो कई बार बोलने में ना थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है ना, ठीक है। तो एंटी मोटिलिटी ड्रग हो गई ये, ठीक है। तो ये हमारा सारा हो गया। अभी आप आ जाइए एंटी माइक्रोबियल ड्रग पे आ जाइए, है ना। बाकी सारा क्लासिफिकेशन तो हमने कर लिया, अब आ गए हम हमारे एंटी माइक्रोबियल पे आ गए। एंटी माइक्रोबियल में थोड़ा सा पढ़ लो भाई कैसे क्या ड्रग है। देखो एंटीबायोटिक्स जो होती है वो ऑब्टेन होती है तो फंजाई से ऑब्टेन होंगी या बैक्टीरिया से या एक्टिनोमाइसिटीज से। बहुत बार क्वेश्चन बन गया भाई, ग्रीसियोफल्विन, पेनिसिलिन और सिफेलोस्पोरिन आपके फंजाई से ऑब्टेन होती है, तो भाई कौन सी है जो फंगस से ऑब्टेन होती है, है ना भाई। जैसे पेनिसिलिन किससे ऑब्टेन हो रही है, है ना, तो फंजाई से ऑब्टेन होंगी तीन, पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन, ग्रीसियोफल्विन। फिर आपके बैक्टीरिया से ऑब्टेन होती है, कौन कौन से जो बैक्टीरिया से ऑब्टेन होती है, बैसीट्रासिन, बी से बैसीट्रासिन, बी से बैक्टीरिया, एस्ट्रियोनाम, Colistin, tyrothricin, polymyxin B actinomycetes से ऑब्टेन होती है। कौन कौन सी एमिनोग्लाइकोसाइड होती हैं, टेट्रासाइक्लिन, क्लोरमफेनिकोल होती हैं, मैक्रोलाइड्स होती है और पॉलीइन एंटीबायोटिक्स होते हैं जो एक्टिनोमाइसिटीज से ऑब्टेन होंगी ये सारी, ठीक है, समझ आ गया है ना। तो इसमें और क्या इंक्लूड कराया भाई, मैकेनिज्म भी इंक्लूड है, देख लो भाई, पढ़ लो। प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर में हमारे टेट्रासाइक्लिन आते हैं, क्लोरमफेनिकोल, मैक्रोलाइड्स आते हैं, लिंकोसमाइड, लिनेजोलिड, एमिनोग्लाइकोसाइड्स। ये प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है। सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट कराएगी पेनिसिलिन, सिफालोस्पोरिन, बैसिट्रासिन, वैनकोमाइसिन, साइक्लोसिरीन। और सेल मेम्ब्रेन पे एक्ट करेगी colistin, tyrothricin, polymyxin B, amphotericin B, cell membrane पे एक्ट करती है ना। तो एम्फोटेरिसिन बी पढ़ते हो आप एंटीफंगल ड्रग में, है ना। हाँ, तो मेम्ब्रेन में जो एर्गोस्टेरॉल से बाइंड होके क्या करा देती है, लीकेज करा देती है, वही तो है ही है ना। हाँ, एम्फोटेरिसिन बी, ठीक है। फिर इनहिबिट डीएनए गायरेज को इनहिबिट कराती है, जब फ्लोरोक्विनोलोन्स डीएनए गायरेज को इनहिबिट कराते हैं, जिसमें सिप्रोफ्लोक्सासिन एंड अदर्स आएंगे। इंटरफेयर विद डीएनए फंक्शन रिफाम्पिसिन होती है, मैट्रोनिडाजोल आता है। इंटरफेयर विद इंटरमीडिएटली मेटाबॉलिज्म, जो मेटाबॉलिज्म जो होता है उससे इंटरफेयर करेंगे, सल्फोनामाइड होती है, है ना, सल्फोन्स, पैरामिनोसैलिसिलिक एसिड, ट्राइमिथोप्रिम, पायरिमिथामिन, इथेम्ब्यूटोल आता है, ठीक है। फिर इंटरफेयर विद डीएनए सिंथेसिस, तो एसिक्लोविर और जिडोव्यूडिन आता है, ओके, ठीक है। तो अभी आपके सल्फोनामाइड में क्लासिफिकेशन देख लो भाई, कौन सी शॉर्ट एक्टिंग है, कौन सी इंटरमीडिएट, कौन सी लॉन्ग और कौन सी स्पेशल पर्पस सल्फोनामाइड है। शॉर्ट एक्टिंग जिनका ड्यूरेशन फोर टू एट आवर्स है, सल्फाडायाजीन आता है। इंटरमीडिएट एक्टिंग जिनका ड्यूरेशन एट टू ट्वेल्व आवर में सल्फामिथोक्साजोल आता है। लॉन्ग एक्टिंग का ड्यूरेशन है कितना, सेवन डेज, सल्फाडोक्सिन और सल्फामिथोपायराजीन आता है। स्पेशल पर्पस सल्फोनामाइड में sulfacetamide sodium, mafenide, silver sulfadiazine, sulfasalazine, okay. Adverse effect भी सल्फोनामाइड के लिखे हुए हैं, क्रिस्टल यूरिया करा देंगी, स्टीवेंसन जॉनसन सिंड्रोम करा देती है, एक्सफोलिएटिव डर्मेटाइटिस करा देते हैं, कर्निकटेरस और हीमोलिसिस करा देते हैं हमारे सल्फोनामाइड्स, है ना। मैकेनिज्म क्या कराती है sulfonamide, being structural analogue of PABA, inhibit bacterial folate synthase को इनहिबिट कराती है सल्फोनामाइड। और इनका यूज भी लिखा हुआ है, बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस में इनको यूज करोगे, कौन कौन सी को, सल्फासिटामाइड सोडियम को यूज करते हो बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस में। बर्न ड्रेसिंग में सिल्वर सल्फाडायाजिन, मेफनाइड यूज होता है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में mesalazine, sulfasalazine, urinary tract infection में सल्फिक्स सल्फीसोक्साजोल यूज होता है। बैक्टीरियल डायरिया डिसेंट्री में कैनक्रोइड में कोट्राइमोक्साजोल, क्लोरोक्विन रेजिस्टेंट मलेरिया में सल्फाडोक्सिन प्लस पायरिमिथामिन यूज होता है। लशमानियासिस एंड टोक्सोप्लाज्मोसिस में सल्फाडायाजिन प्लस पायरिमिथामिन, प्रोस्टेटाइटिस में ट्राइमिथोप्रिम यूज होता है ना। फिर कोट्राइमोक्साजोल जो होता है इसमें सल्फामिथोक्साजोल के साथ में ट्राइमिथोप्रिम होता है ना। ट्राइमिथोप्रिम एंड पायरिमिथामिन जो है कोट्राइमोक्साजोल है ना, तो कह रहे हैं ट्राइमिथोप्रिम और पायरिमिथामिन जो है डाइहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज एंजाइम को इनहिबिट कराते हैं।
फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन जो होगा ना इसमें कोट्राइमोक्साजोल में, तो क्या होता है हमारा सल्फामिथोक्साजोल के साथ में ट्राइमिथोप्रिम होता है। सल्फामिथोक्साजोल आपका इंटरमीडिएट एक्टिंग सल्फोनामाइड होता है, है ना। दोनों का duration of action ten hour होता है अप्रोक्सीमेटली, इसलिए इन दोनों को साथ में कंबाइन किया जाता है। दोनों बैक्टीरियोस्टैटिक होता है, but the combination cotrimoxazole is bactericidal, है ना। तो ये होता है, उनका ratio five is to one होता है। सल्फामिथोक्साजोल का फाइव रेशो और ट्राइमिथोप्रिम का वन। सल्फामिथोक्साजोल के एस को फाइव से रिलेट करके भी याद रख सकते हो, है ना। सल्फामिथोक्साजोल एंड ट्राइमिथोप्रिम जो है dose ratio five is to one में होते हैं। कोट्राइमोक्साजोल कह रहे हैं प्रेगनेंसी में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है। कोअमोक्सिक्लेव जो होता है उसमें अमोक्सिसिलिन के साथ क्लेवुलैनिक एसिड होता है, है ना। तो क्लेवुलैनिक एसिड आपका बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर होता है। अमीनो ग्लाइको जो एमोक्सिसिलिन है ये हमारे पेनिसिलिन्स में, एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम पेनिसिलिन्स में, अमीनो पेनिसिलिन्स में अमोक्सिसिलिन आती है, ठीक है। तो ये कोट्राइमोक्साजोल, ये यहाँ पर ये जो है ना, ये पायरीमिथामिन को यहाँ इसलिए लिखा हुआ है, दोनों का मैकेनिज्म बता रखा है कि भाई ट्राइमिथोप्रिम जो है वो भी डाईहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज एंजाइम को इनहिबिट कराता है, जैसे कि पायरीमिथामिन है ना वो भी इसको डी एच एफ आर को इनहिबिट कराता है पायरीमिथामिन, है ना। जो आप हमने देखा था क्लोरोक्विन रेजिस्टेंट मलेरिया में यूज़ करते हैं ना, सल्फाडोक्सिन जो लॉन्ग एक्टिंग सल्फोनामाइड है उसके साथ में पायरी पायरीमिथामिन यूज़ करते हैं, ओके। फिर आपके बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन्स, कार्बापिनम्स, मोनोबैक्टम्स आते हैं। पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन्स, कार्बापिनम्स और मोनोबैक्टम। मोनोबैक्टम में एस्ट्रोनाम आ जाएगा और कार्बापिनम्स में इमिपिनम, मिरोपिनम, फेनो फेरोपिनम आता है। पेनिसिलिन्स, भाई पेनिसिलिन्स पढ़ो, बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में सबसे पहले पेनिसिलिन्स आएगा। पेनिसिलिन्स में आपके acid resistant alternative to penicillin G आता है, जिसमें फिनोक्सी मिथाइल पेनिसिलिन में पेनिसिलिन, देखो एक तो है आपका सबसे पहला तो नेचुरल पेनिसिलिन में बेंजाइल पेनिसिलिन होता है, penicillin G, penicillin G benzyl penicillin, तो ये एसिड लबाइल होता है, है ना। तो एसिड रेजिस्टेंट ऑल्टरनेटिव आया पेनिसिलिन जी का, कौन सा, penicillin V, phenoxy methyl penicillin, तो ये एसिड रेजिस्टेंट होता है पेनिसिलिन वी, है ना। पेनिसिलिन रेजिस्टेंट पेनिसिलिन में मैथिसिलिन, क्लोक्सासिलिन, ऑक्सासिलिन, नेफिसिलिन, फ्लूक्लोक्सासिलिन, बहुत बार भाई क्वेश्चन बना है इनके ऊपर। एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम पेनिसिलिन में अमीनो पेनिसिलिन में एम्पिसिलिन, बिकैम्पिसिलिन, अमोक्सिसिलिन। कार्बोक्सी पेनिसिलिन में कार्बेनिसिलिन, टिकारसिलिन। यूरिडो पेनिसिलिन में पिपरासिलिन, मिजलोसिलिन आता है। बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर में क्लेवुलैनिक एसिड, सल्बैक्टम, टैजोबैक्टम आते हैं। भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, है ना, सारे ही एग्जाम में कई बार आए हुए हैं। ये पेनिसिलिन हो गई। अभी सिफालोस्पोरिन, सिफालोस्पोरिन की generation first, second, third, fourth. First में सारे सिफा वाले आते हैं, सिफा वाले एक्सेप्ट सिफाक्लोर जो सेकंड में आएगा।
फर्स्ट में सिफालिक्सिन, सिफालोथिन, सिफाजोलिन, सिफाड्रोक्सिल, और इसको भी सिफा करके याद रख लो, सिफाराडिन, है ना, सारे सिफा वाले, एक्सेप्ट सिफेक्लोर जो सेकंड में आएगा। सेकंड जनरेशन में cefuroxime, cefuroxime axetil, cefaclor and cefoxitin. Third generation में कौन कौन सी आती है? Cefotaxime, cefpodoxime proxetil, cefoperazone, cefixime, ceftriaxone. Fourth की दो ही ड्रग है, सिफपिम, सिफपिरोम, याद कर लो, ठीक है। बीटा लैक्टम इनहिबिटर आपने देख लिया, क्लैवुलैनिक एसिड, सल्बैक्टम, टैजोबैक्टम, ये सिफेलोस्पोरिन्स हो गई भाई। एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक तो ये सिस्टमिक होती है, टॉपिकल होती है। सिस्टमिक में streptomycin, gentamicin, kanamycin, tobramycin, amikacin, sisomicin, netilmicin. Systemic aminoglycoside हैं ये, streptomycin, gentamicin, kanamycin, tobramycin, amikacin, sisomicin, netilmicin. Topical में दो आती है, neomycin and framycetin. Common properties aminoglycoside की मैंने आपको बहुत बार बता रखी है। All are excreted unchanged in urine by glomerular filtration, all are bactericidal and more active at alkaline pH, they act by interfering with bacterial protein synthesis, है ना, वो बैक्टीरिया की प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है। All are active primarily against aerobic gram negative bacilli and do not inhibit anaerobes को इनहिबिट नहीं कराती, है ना। ऑल एग्जिबिट ऑटोटॉक्सिक होती है, नेफ्रोटॉक्सिक होती है, ionise in solution, not absorb orally, absorb नहीं होती है। एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक ध्यान रखना, distribute only extra cellular, do not penetrate brain और सीएसएफ, ओके। अब हमारी ब्रॉड स्पेक्ट्रम में टेट्रासाइक्लिन क्लोरमफेनिकोल आता है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम में क्या आता है? टेट्रासाइक्लिन क्लोरमफेनिकोल आता है। दोनों बैक्टीरियोस्टैटिक होती है। क्या होती है? बैक्टीरियोस्टैटिक होती है। देखो पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन, ये हमारी बैक्टीरिसाइडल होती है, है ना। एमिनोग्लाइकोसाइड भी बैक्टीरिसाइडल में आती है। टेट्रासाइक्लिन, क्लोरमफेनिकोल बैक्टीरियोस्टैटिक होती है, ठीक है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम में आती है। दोनों ही प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है। टेट्रासाइक्लिन थर्टी एस राइबोसोम से बाइंड होती है और क्लोरमफेनिकोल फिफ्टी एस से, याद रखना है, ठीक है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम में आती है। मैक्रोलाइड्स में कौन सी आती है? इरिथ्रोमाइसिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, रॉक्सिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन, स्पायरामाइसिन आता है। फ्लोरोक्विनोलोन्स और डीएनए गायरेज को इनहिबिट करा रहे थे, ciprofloxacin, norfloxacin, pefloxacin, ofloxacin, sparfloxacin, सारे फ्लोक्सासिन वाले हैं इसमें। तो पॉलीपेप्टाइड एंटीबायोटिक में हमारा बैसिट्रासिन आता है। बैसिट्रासिन पॉलीपेप्टाइड एंटीबायोटिक होता है। सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करने में मैंने आपको बताया था penicillin, cephalosporin, vancomycin, bacitracin, cycloserine, ये सारे सेल वॉल पे एक्ट करते हैं। तो बैसिट्रासिन सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है। बैसिट्रासिन भी बैक्टीरिसाइडल होता है। Bacitracin is not absorb, orally absorb नहीं होता। It is not use parenterally भी यूज नहीं होता because of high toxicity specially to the kidney. ये सिर्फ टॉपिकली अप्लाई किया जाता है, use is restricted to topical application, है ना। तो ये पॉलीपेप्टाइड एंटीबायोटिक में आ गया हमारा बेसिट्रासिन, पॉलीमिक्सिन भी आता है इसमें, कोलिस्टिन भी। वैनकोमाइसिन जो है ये ग्लाइकोपेप्टाइड एंटीबायोटिक में आता है, ये ये भी सेल वॉल के फॉर्मेशन को इंटरफेयर करेगा। साइड इफेक्ट क्या है, रेडमैन सिंड्रोम कोज करा देता है वैनकोमाइसिन, रेडमैन सिंड्रोम करा देता है भाई, याद रखना है वैनकोमाइसिन। और ये ड्रग ऑफ चॉइस होता है किसके लिए, मैथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, मर्सा के लिए ड्रग ऑफ चॉइस वैनकोमाइसिन है। Methicillin resistant staphylococcus aureus MRSA, इसके लिए ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, वैनकोमाइसिन होता है, ठीक है। यूरिनरी एंटीसेप्टिक में मैथिनामिन आता है, नाइट्रोफ्यूरेंटोइन और फिनाजोपायरिडीन आता है। अब आपके एंटी टीबी ड्रग है जो ट्यूबरक्लोसिस के लिए यूज़ की जाती है, है ना, ट्यूबरक्लोसिस जिसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, जो एसिड फास्ट बैक्टीरिया होता है जिसके लिए जीन लैंसर स्टेनिंग यूज़ करते हो, है ना। तो लेप्रोसी का भी माइकोबैक्टीरिया है, माइकोबैक्टीरियम लेप्री जो होता है वो भी माइकोबैक्टीरिया होता है, ठीक है। क्लासिफिकेशन पढ़ो एंटी टीबी ड्रग का। फर्स्ट लाइन ड्रग में बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इनकी क्या होती है, हाई एंटी टीबी एफिकेसी होती है, लो टॉक्सिटी होती है इनकी। First line drug rifampicin, isoniazid, pyrazinamide, ethambutol, streptomycin, सारी की सारी बैक्टीरियासाइडल होती है एक्सेप्ट इथेम्ब्यूटोल जो स्टैटिक एक्शन शो करता है, है ना। सेकेंड लाइन ड्रग जो होती है ना उनकी लो एंटी टीबी एफिकेसी होती है और टॉक्सिटी ज़्यादा होती है सेकेंड लाइन ड्रग में। उनमें आपका कौन कौन सा आता है, thiacetazone, para-aminosalicylic acid, ethionamide, cycloserine, kanamycin, amikacin, capreomycin आता है। न्यूअर ड्रग्स में सिप्रोफ्लोक्सासिन, ओफ्लोक्सासिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन, रिफाब्यूटिन आता है। एंटी, ये तो हो गया एंटी टीबी ड्रग हो गई। अभी लेप्रोसी वाली drug, anti leprotic drug leprosy में यूज करते हो, है ना। लेप्रोसी कह रहे हैं क्रोनिक ग्रैनुलोमेटस डिजीज होती है, लेप्रोसी को हैंसन डिजीज भी बोलते हो, हैंसन डिजीज, है ना। माइकोबैक्टीरियम लेप्रोसी इसका माइकोबैक्टीरियम लेप्री, लेप्रोसी का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म होता है। क्लासिफिकेशन में देखो भाई क्या है, सल्फोन में डेप्सोन आता है, फिनाजीन डेरिवेटिव में क्लोफाजिमीन आता है, एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग्स में रिफाम्पिन और इथियोनामाइड आता है। रिफाम्पिन और इथियोनामाइड ऐसी ड्रग है जो ट्यूबरकुलोसिस के साथ साथ लेप्रोसी में भी यूज होती हैं। अदर एंटीबायोटिक में ओफ्लोक्सासिन, मिनोसाइक्लिन और क्लैरिथ्रोमाइसिन आता है। ओके, अब एंटी फंगल ड्रग जो फंगस फंगल डिजीज है उनके ट्रीटमेंट में एंटी फंगल ड्रग दोगे ना, कौन कौन सी है एंटी फंगल ड्रग के क्लासिफिकेशन देखो। एंटी फंगल एंटीबायोटिक आती है जिसमें पॉलीइन एंटीबायोटिक्स में एम्फोटेरिसिन बी, निस्टैटिन, हामाइसिन, नाटामाइसिन, पाइमेरिसिन आता है। हिटीरोसाइक्लिक बेंजोफ्यूरान में ग्रीसियोफल्विन आता है। एंटी मेटाबोलाइट में फ्लूसाइटोसिन आता है, five flucytosine. Azoles, imidazoles and triazoles. Imidazoles में टॉपिकल और सिस्टमिक आता है। सिस्टमिक में कीटोकोनाजोल आता है, टॉपिकल में क्लोट्रीमाजोल, इकोनाजोल, मिकोनाजोल, ऑक्सीकोनाजोल आता है। और ट्रायाजोल्स में तीन आती है, आईवीएफ से मैं आपको बताती हूँ, है ना।
इट्राकोनाजोल, वोरिकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल आता है। अलाइल अमीन में टर्बिनाफिन और नेफ्टिफिन आता है। ओके, इकाइनोकैंडीन्स में कैस्पोफंजिन आता है। अदर टॉपिकल एजेंट्स में tolnaftate, undecylenic acid, benzoic acid, quinidaclor, ciclopirox olamine, butenafine, sodium thiosulphate आता है। क्लियर? ये सारी क्या है? Anti fungal drug. अब है anti amoebic drug. Anti amoebic drug जो है अमीबियासिस के ट्रीटमेंट के लिए यूज करोगे। अमीबियासिस का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है एंटीअमीबा हिस्टोलिटिका। क्लासिफिकेशन पढ़ो भाई एंटी अमीबिक ड्रग का। एक तो टिश्यू अमीबिसाइड्स होते हैं, एक लुमिनल अमीबिसाइड्स होती हैं। टिश्यू अमीबिसाइड्स में आएगा for both intestinal and extra intestinal amoebiasis के लिए। नाइट्रो इमिडाजोल्स में मेट्रोनिडाजोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई। ये रिंग पूछी पूछिए मेट्रोनिडाजोल में कौन सा रिंग होता है, इमिडाजोल, इमिडाजोल, नाइट्रो इमिडाजोल से मेट्रोनिडाजोल हो गया, टिनिडाजोल, सेक्निडाजोल, ओर्निडाजोल, सेट्रानिडाजोल। एल्कलॉइड में emetine, dihydro emetine. For extra intestinal amoebiasis only chloroquine use किया जाता है। लूमिनल अमीबिसाइड्स में अमाइड्स में डिलोक्सानाइड, फ्यूरोएट, नेटाजोक्सानाइड आता है। एट हाइड्रोक्सी क्विनोलिन्स में क्विनाइडोक्लोर आता है, आइडोक्लोरो हाइड्रोक्सीक्विन, क्लियोक्विनोल आता है और डाई आइडोक्लोरो हाइड्रोक्सीक्विन में आइडोक्विनोल, एंटीबायोटिक में टेट्रासाइक्लिन। एंथेलमेंटिक्स, एंथेलमेंटिक्स में benz imidazole derivative, mebendazole, thiabendazole, albendazole. Benz imidazole derivative है, ये एंथेलमेंटिक ड्रग है, एंथेलमेंटिक है ना। जो वॉर्म्स होते हैं ना, ये, आ, ये जो है टेप वॉर्म है ना, हुक वॉर्म, ये सब वॉर्म्स वगैरह होते हैं, इनके आ, उसके लिए यूज़ की जाती है, इनके इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए, है ना। तो एंथेलमेंटिक्स में हमारे देखो भाई मिबेंडाजोल, थाइबेंडाजोल, सारे क्या एंथेलमेंटिक ड्रग होती है। तो कह रहे हैं बेंच इमिडाजोल डेरिवेटिव में मिबेंडाजोल, थाइबेंडाजोल, अल्बेंडाजोल आते हैं, बेंच इमिडाजोल डेरिवेटिव है भाई। इनका मैकेनिज्म भी लिखा हुआ है, पढ़ लो। ब्लॉक कराते हैं ये कैसे का बेंच इमिडाजोल डेरिवेटिव का मैकेनिज्म क्या है, ये ब्लॉक कराएंगे ग्लूकोज का अपटेक। क्या करेंगे, ग्लूकोज का अपटेक ब्लॉक करा रहे, resulting depletion of glycogen storage and gradually loss of intracellular microtubules of the worm, है ना। फिर आपके पाइप्राजीन भी आती है एंथेलमेंटिक्स में। पाइप्राजीन्स में पोटेंशिएट कराते हैं गाबा के एक्शन को by chloride channel opening resulting flaccid paralysis. Pyrantel pamoate ये भी एंथेलमेंटिक है, ये क्या करती है, इंक्रीज एसिटाइलकोलिन रिलीज, एसिटाइलकोलिन का रिलीज इंक्रीज कराएगी एंड इनहिबिट कराते हैं cholinesterase, leading to N N activation resulting spastic paralysis. Levamisole और टेट्रामिजोल ये भी एंथेलमेंटिक है, ये क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं फ्यूमरेज रिडक्टेज को इनहिबिट कराएंगे, interfere carbohydrate metabolism and stimulate ganglia, tonic paralysis करा देंगे।
ये आइवरमेक्टिन क्या कराएगा, potentiate GABA action via glutamate gated chloride channel opening. निक्लोस, ये सारे एंथेलमेंटिक्स के नाम हैं भाई, नाम पूछ लेंगे आपसे, which of the following is anthelmintic, है ना। लिवामिजोल, टेट्रामिजोल, आइवरमेक्टिन, निक्लोसमाइड, प्राजीक्वेंटल, पाइपराजीन देखा था, पैरेंटल पैमोइड देखा था, मेबेंडाजोल, थाइबेंडाजोल, अल्बेंडाजोल, है ना। Ivermectin potentiate GABA action by glutamate gated chloride channel opening. Niclosamide inhibit oxidative phosphorylation. Praziquantel leakage of intracellular calcium. ये सारे मैकेनिज्म लिखे हुए हैं मैंने इनके सामने इनके, okay. Diethyl carbamazine DEC, anti filarial drug जिसे बोलते हो, फिलेरियासिस के ट्रीटमेंट में यूज होते हैं ना डीईसी, वो यही है। Hyper polarisation due to piperazine moiety की वजह से हाइपर पोलराइजेशन करा देगी, and also alter cell membrane integrity of the worm, ठीक है। सारे एंथेलमेंटिक ड्रग हो गई, साथ में इनके मैकेनिज्म भी हो गए हमारे, ओके। अब बची कौन सी anti malarial drug, anti malarial drug का क्लासिफिकेशन पढ़ लो। फोर अमीनो क्विनोलिन में कैप से याद करा बच्चों ने, क्लोरोक्विन, अमोडियाक्विन, पाइपराक्विन। क्विनोलिन मिथेनॉल में मैफ्लोक्विन आता है, सिनकोना एल्कलॉइड में क्विनीन, क्विनिडीन, बाइगोनाइड्स में proguanil, chloroguanide and chlorproguanil. Diamino pyrimidine में पायरीमिथामिन आया, डाई अमीनो पिरिमिडीन पायरीमिथामिन जो D H F dihydrofolate reductase inhibitor होता है ना। एट अमीनो क्विनोलिन में प्राइमाक्विन, ब्यूलाक्विन होता है, है ना। तो प्राइमाक्विन प्रेगनेंसी में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है ना, और क्लोरोक्विन देते हैं प्रेगनेंसी में मलेरिया हो तो, प्राइमाक्विन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, है ना। और फिर आपका सल्फोनामाइड एंड सल्फोन्स में सल्फाडोक्सिन, सल्फामिथोपायराजीन, डैप्सोन आता है। टेट्रासाइक्लिन में टेट्रासाइक्लिन, डॉक्साइक्लिन आता है। सेस्क्यूटर्पिन लैक्टोन में आर्टिसुनेट, आर्टीमीथर, आर्टीथर, है ना, आर्टिसुनेट, आर्टीमीथर और आर्टीईथर होता है ये। एमिनो अल्कोहल में हेलोफेंट्रिन, लूमीफेंट्रिन, मैनिच बेस में पायरोनेरिडीन आता है। नेफ्थोक्विनोन्स में एटोवाक्विन। ये हो गए एंटी मलेरियल ड्रग। अब एंटीवायरल, वायरल वायरस इन्फेक्शन जो है वायरस का, है ना, तो एंटीवायरल ड्रग पढ़ो। एंटी हर्पीज वायरस में idoxuridine, acyclovir, valacyclovir, famciclovir, ganciclovir, foscarnet. Anti retroviral में एनआरटीआई, एनएनआरटीआई दो टाइप आते हैं। एंटी रिट्रोवायरस में एक तो न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर, एक non nucleoside reverse transcriptase inhibitor. NRTIs में zidovudine, didanosine, zalcitabine, stavudine, lamivudine, abacavir. NNRTI में नेविरापिन, इफाविरेंज और डिलाविर्डिन आता है। प्रोटीएज इनहिबिटर में ritonavir, indinavir, saquinavir, nelfinavir, amprenavir, lopinavir. Anti influenza virus तो हमने देखा था ना, कोई ऐसी एंटीवायरल ड्रग जो पार्किंसन डिजीज में यूज हो रही थी वो एमेंटाडीन थी, है ना। तो ये एंटी इन्फ्लुएंजा वायरस में आता है amantadine, rimantadine. Non selective antiviral drug में रिबाविरिन आता है, लैमिव्यूडिन आता है, एडिफोविर, डिपीवोक्सिल आता है, इंटरफेरोन अल्फा आता है, है ना।
क्या हो गई ये? एंटीवायरल ड्रग हो गई। अब anti cancer drug, anti cancer है ना, एंटी नियोप्लास्टिक भी कहते हैं उनको, क्या बोलते हैं? एंटी नियोप्लास्टिक, एंटी नियोप्लास्टिक और एंटी मैलिग्नेंट ड्रग भी कहते हैं, एंटी मैलिग्नेंट ऐसे भी पूछ लेते हैं भाई इनका दूसरा नाम क्या है, इसलिए बता रही हूँ, ठीक है। तो इसमें एक तो ड्रग डायरेक्टली एक्ट करती है सेल्स में, साइटोटॉक्सिक ड्रग्स होती हैं, जिसमें एल्काइलेटिंग एजेंट्स पढ़ो। एल्काइलेटिंग एजेंट्स में नाइट्रोजन मस्टर्ड्स आते हैं, मीक्लोरिथामिन मस्टिन एसीएल, साइक्लोफॉस्फेमाइड, आईफॉस्फेमाइड, क्लोरम्ब्यूसिल, मेल्फलान आता है। ये अल्काइलेटिंग एजेंट्स चल रहे हैं। इथाइलिन इमीन में थायोटिपा, अल्काइल सल्फोनेट्स में ब्यूसल्फन, नाइट्रोसो यूरियाज में कार्मस्टिन, लोमस्टिन, ट्रायाजीन्स में डाकार्बाजीन आता है। एंटी मेटाबोलाइट पढ़ो भाई, फोलेट एंटागनिस्ट में मिथोट्रिक्सेट, भाई क्लासिफिकेशन बता रही हूँ बारी बारी में, इंपॉर्टेंट है एंटी कैंसर ड्रग का, देखिए सारा ही इंपॉर्टेंट है वैसे तो, है ना, ये बहुत बार एंटी मेटाबोलाइट वाला पूछा हुआ है। फोलेट एंटागनिस्ट में मिथोट्रिक्सेट, प्यूरिन एंटागनिस्ट में six mercaptopurine, six thioguanine, azathioprine, fludarabine. Pyrimidine antagonist में फाइव फ्लोरोयूरासिल आता है, साइटाराबिन, साइटोसिन, अराबिनोसाइड आता है, है ना। विनका एल्कलॉइड में विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन, टैक्सेन्स में पैक्लिटैक्सल, डोसीटैक्सल, एपिपोडोफाइलोटॉक्सिन्स में इटोपोसाइड और टिनोपोसाइड भी होता है, है ना। कैम्प्टोथीसिन एनालॉग में टोपोटिकैन और इरिनोटिकैन आता है। एंटीबायोटिक, एंटी कैंसर एंटीबायोटिक है ये, एक्टिनोमाइसिन डी, डैक्टिनोमाइसिन भी कहते हैं इसको, डॉक्सोरुबिसिन, डोनोरुबिसिन, रुबिडोमाइसिन भी कहते हैं, mitoxantrone, bleomycin, mitomycin C. Miscellaneous में हाइड्रोक्सी यूरिया, एल एस्पेराजिन, प्रोकार्बाजिन, एक डाकार्बाजिन था जो ट्रायाजीन्स में एल्काइलेटिंग एजेंट्स में था, ये मिसलेनियस में है procarbazine. Cisplatin highly emetic anti cancer drug होती है ये सिस्प्लेटिन, है ना, कार्बोप्लेटिन और इमाटिनिब, ठीक है। तो ये तो हो गई डायरेक्टली सेल में एक्ट कर साइटोटॉक्सिक ड्रग थी। एक होती है ड्रग ऑल्टरिंग हार्मोनल, जो हार्मोनल एनवायरनमेंट को ऑल्टर कराएंगी, है ना। तो उसमें ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स में प्रेडनिसोलोन आ गया, ईस्ट्रोजन में फॉस्फेस्टिरोल, इथिनाइल एस्ट्राडायोल आ गया, सेलेक्टिव एस्ट्रोजन रिसेप्टर मॉड्यूलेटर में टमॉक्सिफिन, टोरेमिफिन आ गया, selective estrogen receptor down regulator में फल्विस्ट्रेंट आ गया, aromatase inhibitor letrozole, anastrozole, anti androgens में flutamide, bicalutamide, five alpha reductase inhibitor में आपका फिनास्टेराइड और ड्यूटास्टेराइड, है ना, ये फिनास्टेराइड है, finasteride and dutasteride. GnRH analogues में नेफेरिलिन, ट्रिप्टोरिलिन, प्रोजेस्टिन में हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन, ये हमारी एंटी कैंसर ड्रग हो गई है ना। तो इसमें मैंने आपको कंप्लीट क्लासिफिकेशन आपको एक ही वीडियो में रिवाइज कराने की कोशिश करी है, है ना।
तो मेरे हिसाब से वीडियो देखिए आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। pharmacology का मैंने सारा का सारा क्लासिफिकेशन आपको ऑलमोस्ट कंप्लीट ही क्लासिफिकेशन, कुछ एक आध पॉइंट रहे होंगे, बाकी रहे होंगे तो वैसे मेरी तरफ से मैंने आपको कंप्लीट क्लासिफिकेशन रिवाइज करा दिया। तो वीडियो को सुनना डेली, अगर आप इसको देखो स्पीड ज़्यादा करके सुन लो, है ना, एक से वैसे तो मैं मेरी स्पीड वैसे ही रहती है ज़्यादा, आपको ज़्यादा करने की ज़रूरत तो है नहीं, है ना। जो बच्चे समझ में नहीं आएगा ना, हाँ भाई कुछ बच्चे कहेंगे मैम आपने बहुत फास्ट बोल दिया, तो भाई यूट्यूब में आपको ऑप्शन मिलता है, थ्री डॉट होते हैं, उसको अगर आप करते हो ना तो उसमें आपको स्लो का ऑप्शन भी आता है, तो आप स्पीड को ना कम करके सुन लेना जिनको वीडियो फास्ट लगे, क्योंकि बहुत धीरे धीरे बनाते हैं तो वीडियो पता नहीं तीन से चार घंटे का बन जाता है ना, ठीक है। और जिसको भी लगे कि जल्दी से रिवाइज करना वो स्पीड को ज़्यादा करके सुन लेना, है ना। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई आप लोगों के लिए वीडियो। तो अपने एग्जाम में जाने से पहले कोई भी आपका एग्जाम होता है वीडियो को जरूर सुन के जाना, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आपको क्लासिफिकेशन देखने के मिलेंगे, है ना, क्योंकि क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन आते ही हैं। ओके, बाकी मैंने आपको बता दिया था मेरी वेबसाइट PHARMA MCQ dot in पर क्रैश कोर्स चला के रखे हैं, वहाँ पर मैंने सारा आपको पीडीएफ के रूप में, मतलब कि पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराया हुआ है, है ना। पीडीएफ सेपरेट पीडीएफ नहीं है, कोर्स में ही पीडीएफ है। देखिए कोर्स का जो है बहुत ज़्यादा प्राइस रखा नहीं हुआ है ना, तो बहुत ही मिनिमम आपको पे करना है उसके लिए, और आपको कोर्स में ही पीडीएफ अवेलेबल कराया गया है। तो सारा क्योंकि बच्चों के मैसेज आएंगे कि मैम पीडीएफ प्रोवाइड कराओ, तो उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ कि जो दो कोर्स चला करके दोनों में मैंने पीडीएफ डाले हुए हैं, है ना, तो आप देख लेना, वहाँ से वो पीडीएफ आप ले सकते हो। बाकी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैंने आपको व्हाट्सअप नंबर दे दिया nine six four nine three zero double nine six zero पे आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। ओके, तो चलते हैं फिर, ठीक है। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इसको सुनना डेली, एक बार इस वीडियो को जरूर सुन लेना, क्लासिफिकेशन आपको याद हो जाएगा ना। बच्चे कहते हैं मैम कैसे याद करें, तो एक बार इस वीडियो को डेली सुन लेना, आपको ऑटोमेटिकली क्लासिफिकेशन याद हो जाएगा, मैं गारंटी लेती हूँ आपको याद हो जाएगा, है ना। चलो ठीक है, फिर इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मेरे आपको रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.